कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे और अच्छे से स्टडी आप लोग कर रहे होंगे। और इस वीडियो में प्यारे बच्चों मैं आपको बताने वाला हूं एनसीईआरटी गणित prashnawali 3.2 का जितने भी सारे क्वेश्चन हैं उन सभी को हम रापची के स्टाइल में समझने का पूरा प्रयास करेंगे। तो आइए एक एक क्वेश्चन लेते हैं और कंसेप्ट के साथ क्लियर करते हैं। और प्यारे बच्चों इसका पीडीएफ आपको मिल जाएगा हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में। अगर आप लोग ज्वाइन नहीं किए हैं तो ज्वाइन जरूर कर लें। मेरा नंबर है पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस, ठीक है। तो चलिए प्यारे बच्चों हम क्या करते हैं, स्टार्ट करते हैं। अभी हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, पहला प्रश्न ले लेंगे। तो चलिए यहाँ पे क्या करते हैं, पहला प्रश्न सॉल्व करते हैं। तो सबसे पहले हम इसको पढ़ लेते हैं। इसका हेडिंग लाइन क्या कहता है कि निम्न समस्याओं में रैखिक समीकरणों के युग्म बनाइए और उनके ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। यानी जितने भी समीकरण दिए गए हैं उन समीकरण में हमें क्या करना है, युग्म समीकरण बनाना है। यानी जो वर्ड प्रॉब्लम दिए गए हैं उनको हमें युग्म समीकरण बनाना है और उसे हमें क्या करना है प्यारे बच्चों, ग्राफीय विधि से सॉल्व करना है। कहने का मतलब ना तो आपको प्रतिस्थापन विधि से सॉल्व करना है और न ही विलोपन विधि से सॉल्व करना है। सॉल्व करना है आपको ग्राफीय विधि से। क्या दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं, हम आसानी से ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले प्यारे बच्चों क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे हल, और यहाँ पे मैंने लिखा हल। उसके बाद क्वेश्चन जरा पढ़ लीजिए क्या दिया गया है कि पहला में कि कक्षा 10 के 10 विद्यार्थियों ने एक गणित की पहली प्रतियोगिता में भाग लिया। कक्षा 10 के 10 विद्यार्थी है, ठीक है। यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से 4 अधिक है तो प्रतियोगिता में भाग लिए लड़कों और लड़कियों की संख्या ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों आपको पता है कि ना तो लड़कों की संख्या हमें पता है और ना ही लड़कियों की संख्या हमें पता है। तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों कि मान लेंगे कि माना लड़कों की संख्या एक्स और लड़कियों की संख्या वाई, ऐसे हम मान लेंगे। तो हम यहाँ पे लिखते हैं कि माना, माना लड़कों की संख्या, यहाँ पे लिखते हैं लड़कों की संख्या, संख्या बराबर क्या मान ले, एक्स मान लेते हैं। वहीं पे हम मान लेते हैं कि माना लड़कियों की संख्या, क्या लड़कियों, लड़कियों की है ना संख्या, संख्या बराबर y मान लेते हैं। ओके, हमने यहाँ पे मान लिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे लिखेंगे शर्त एक के अनुसार। तो यहाँ पे लिखते हैं शर्त एक से। तो शर्त एक में क्या होगा, हमें एक समीकरण प्राप्त होगा, शर्त दो में हमें दूसरा समीकरण प्राप्त होगा प्यारे बच्चों, ठीक है। तो शर्त एक से हम कैसे बनाएंगे पहला समीकरण, तो कहता है कि कक्षा 10 के 10 विद्यार्थी, टोटल आपको कितने विद्यार्थी हैं, 10 विद्यार्थी है ना, टोटल 10 विद्यार्थी दिए गए हैं। तो कहने का मतलब लड़का और लड़की दोनों मिलाकर के प्यारे बच्चों 10 विद्यार्थी होते हैं, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। तो कहने का मतलब लड़की, लड़कों की संख्या एक्स माने और लड़कियों की संख्या वाई, दोनों मिलाकर के 10 विद्यार्थी है। तो हम कह सकते हैं मिलाने के मतलब जोड़ना, एक्स प्लस के वाई बराबर हम लिख देंगे 10, और इसको मान लेंगे कि समीकरण एक मान लेंगे। तो हमने लिख दिया समीकरण एक, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, शर्त दो के अकॉर्डिंग चलते हैं। तो यहाँ पे लिखते हैं शर्त दो से, शर्त दो से। शर्त दो क्या कहता है, आगे बढ़ते हैं। कहता है शर्त दो कि यदि लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, तो प्यारे बच्चों याद रखना कि यहाँ पे हम क्या करते हैं, जब दोनों को बराबर करना होता है तो कम वाले में हम क्या करते हैं, जोड़ते हैं या फिर गुना करते हैं क्वेश्चन के अकॉर्डिंग। तो यहाँ पे देखेंगे कि ज़्यादा किसकी संख्या है और कम किन की संख्या है। तो यहाँ पे कहता क्या है प्यारे बच्चों, जरा यहाँ पे देख लीजिए। यहाँ पे कहता है कि यदि लड़कियों की संख्या, लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है, तो कहने का मतलब लड़कियों की संख्या अधिक है। क्यों? यहाँ पे कहता है लड़कियों की संख्या लड़कों की संख्या से चार अधिक है ना, तो हम क्या करेंगे, लड़कियों की संख्या हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, तो लड़कियों की संख्या हमारे पास है y, तो हम y लिख देंगे, तो हम यहाँ पे लिख दिए y, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे बराबर लिखेंगे, फिर लड़कों की संख्या, तो लड़कों की संख्या हम यहाँ पे लिख देंगे। अब क्या करेंगे, आपको पता है कि लड़कियों की संख्या ज़्यादा है, तो दोनों को बराबर करने के लिए हम चार में किस में जोड़ेंगे, चार किस में जोड़ेंगे, लड़की में या लड़का में। तो हम सीधा सी बात करते हैं कि सर जिसमें कम होता है उसी में हम जोड़ते हैं दोनों को बराबर करने के लिए। तो आपको पता है कि लड़कियों की संख्या ज़्यादा है, इसलिए हम कम वाले में चार को ऐड कर देंगे, तो हम चार इसमें ऐड कर देंगे, ठीक है। तो ये हमारे पास आ गया। अब इसे एक समीकरण प्राप्त होगा, हम कैसे प्राप्त कर सकते हैं, जैसे कि अगर ये y है तो y लिखेंगे, ये प्लस का x है, इधर आया तो माइनस का x हो जाएगा और बराबर में क्या हो जाएगा, प्लस का चार हो जाएगा, ठीक है। इसको थोड़ा सीधा से कर लेते हैं, व्यवस्थित कर लेते हैं। जैसे y माइनस एक्स है ना, रेड दिख रहा है ना, हाँ दिख रहा है प्यारे बच्चों, तो y माइनस एक्स है ना, तो हम क्या करते हैं x माइनस वाई कर लेते हैं। तो ऐसा करने के लिए हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, दोनों तरफ माइनस से गुना कर देते हैं, यानी इसमें भी माइनस से गुना, इसमें भी माइनस से गुना। अब देखो माइनस से गुना करेंगे तो माइनस एक्स में गुना करेंगे तो प्लस का एक्स होगा। अब ये आगे प्लस छिपा रहे थे, प्लस के वाई से माइनस में गुना करेंगे तो माइनस के वाई होगा। अब बराबर में इसमें हम गुना करेंगे तो ये माइनस के चार हो जाएगा, ठीक है। ये हमारे पास आ गया, दोनों तरफ माइनस से गुना कर दिए तो ये आ गया। ये सब छोटी मोटी बात है, ये कैलकुलेशन आपको आना चाहिए, ठीक है। तो इसको हम क्या मान लेंगे प्यारे बच्चों, इसको मान लेंगे समीकरण दो। तो हमने मान लिया समीकरण दो। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आपको कोऑर्डिनेट ज्ञात करना है। जब कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेंगे तो हम ग्राफ पे इसको लेकर के चलेंगे कि इसका आंसर कितना आता है। कोई दिक्कत नहीं, हम कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेंगे। कैसे ज्ञात कर लेंगे, हम यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट इस तरीके से बनाते हैं, ठीक है। और ये थोड़ा सा छोटा हो गया लगता है ना, इसको हम बड़ा कर देते हैं, ओके। तो यहाँ से हम एक पेन सेलेक्ट कर लेते हैं। अब यहाँ से इस तरीके से जाने देते हैं, हमने जाने दिया, यहाँ से ऐसे कर दो। फिर हम क्या करेंगे, इसमें x भर देंगे, इसमें y भर देंगे। ये हम रखते हैं समीकरण एक के लिए, तो हम लिखते हैं समीकरण एक के लिए। अब हम क्या करते हैं, समीकरण दो के लिए एक डब्बा बनाते हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे हम नीचे में समीकरण दो के लिए डब्बा बनाते हैं, ठीक है। तो यहाँ इस तरीके से हमने क्या किया, एक डब्बा बना लिया, बॉक्स बना लिया। अब इसमें कोऑर्डिनेट क्या कर, ज्ञात करेंगे, मिनिमम आपको दो कोऑर्डिनेट ज्ञात करना, मैक्सिमम आप जितना ज्ञात कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। तो हम यहाँ पे एक्स रखते हैं और यहाँ पे हम वाई रखते हैं। अब प्यारे बच्चों करना क्या है, चलिए समीकरण एक में हम क्या करते हैं, मान निकाल लेते हैं। कैसे निकालेंगे प्यारे बच्चों, तो समीकरण एक में हम x का मान रखेंगे तो y का मान निकलेगा, या y का मान रखेंगे तो x का मान निकलेगा। चलो प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे क्या करते हैं, x का मान पुट कर देते हैं। अगर हम x का मान अगर चार रखते हैं मान लो, तो y का मान कितना होगा? अगर x का मान हम चार रख दिए, ठीक है, x के जगह पे चार, तो सिंपल सी बात है y है और ये प्लस का x उधर जाएगा तो माइनस के चार हो जाएगा, है ना। तो दस में से चार जाएगा तो छः आ जाएगा। आप नहीं समझे, देखो मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे नीचे, जैसे कि x का मान अगर हम चार रखते हैं, x का मान हम चार रखते हैं तो प्लस के y हो जाएगा और बराबर में दस हो जाएगा। तो y बराबर हम कह सकते हैं ये दस और प्लस का चार है पक्षांतर के माइनस के चार, तो y बराबर डायरेक्ट हम कह सकते हैं दस में चार गया तो छः आ जाएगा, आ जाएगा कि नहीं। तो ये हमने यहाँ पे क्या किया, पुट कर दिया है ना। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, हम यहाँ से इसको इसको इरेजर कर देते हैं, ठीक है, यहाँ से मिटा देते हैं, ओके, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो ये हमने कर दिया। अब हम क्या करेंगे, एक और मान रखेंगे इसमें, पुट करते हैं। क्या पुट करेंगे प्यारे बच्चों, इसी में देखेंगे। अब हम क्या करते हैं, y का मान छः रख देते हैं, y का मान तो छः रखे हैं, अब y का मान क्या रख देते हैं बाबू, तो y का मान चलो हम चार रख देते हैं। तो लो भाई y का मान हमने चार रखा। जब y का मान चार रखेंगे तो x का मान कितना होगा, क्योंकि यहाँ चार आ जाएगा तो चार उधर जाएगा तो माइनस का दस में से चार जाएगा तो छः आ जाएगा, यानी x की वैल्यू छः आ जाएगी। हमने यहाँ पे पुट कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। समीकरण दो में हम क्या करेंगे, मान पुट करेंगे। समीकरण दो में हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, एक का मान रखेंगे दूसरा का मान आ जाएगा। अगर हम y का मान जीरो रख दें, मान लो कि y का मान अगर हम यहाँ पे जीरो रखते हैं, ठीक है, y का मान ये जीरो है, याद रखना छः नहीं है, ठीक है, ये जीरो है। तो y का मान अगर जीरो रखेंगे तो यहाँ पे हो जाएगा x माइनस के जीरो बराबर माइनस चार। तो कहने का मतलब x माइनस अगर जीरो बराबर माइनस चार आता है तो ये माइनस जीरो का तो कोई वैल्यू नहीं, तो हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि x बराबर जो हो जाएगा माइनस के चार हो जाएगा, है ना। तो x बराबर आ गया माइनस के चार, तो ये आ जाएगा माइनस के चार। आप प्यारे बच्चों कुछ भी रख सकते हो, आप जो इच्छा है वो रखो, लेकिन आप ऐसा मान रखना कि आपके ग्राफ में जो है ना वो फिट बैठ जाए, ठीक है, ऐसा रखना। अब हमने ये कर दिया, अब हम और भी कुछ मान ले सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, इसको हम इरेज कर देते हैं यहाँ से, चलो मिटा देते हैं। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अगला ले लेते हैं। कैसे, अब मान एक कुछ और ले लेते हैं। मान लो कि x का मान कुछ रख देते हैं या y का मान कुछ भी रख सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर हम x का मान जीरो रखते हैं, मान लो कि x का मान जीरो रखते हैं तो y का मान क्या होगा, तो x का मान अगर जीरो रखेंगे तो माइनस के y बराबर माइनस के चार आ जाएगा, तो जीरो का तो कोई वैल्यू नहीं, तो हम कह सकते हैं माइनस वाई बराबर माइनस के चार, ये माइनस माइनस कैंसिल, तो y की वैल्यू चार आ जाएगी। तो यहाँ पे हम रख सकते हैं y की वैल्यू चार, इसमें कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करते हैं, नीचे वाले को इरेज कर देते हैं, कोनो दिक्कत नहीं ना प्यारे बच्चों। तो ये हमारे पास सॉल्व हो गया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको हम क्या करेंगे, ग्राफ पे सॉल्व करेंगे। तो आइए इसको हम ग्राफ पे सॉल्व करते हैं।
आइए अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, इस प्रश्न को हम क्या करते हैं, ग्राफ में सॉल्व करते हैं।
तो ये हमारे पास समीकरण एक का कोऑर्डिनेट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं ये समीकरण दो का कोऑर्डिनेट है। तो हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, हमें यहाँ पे क्या करना है, एक लाइन खींचना होगा, एक इस तरीके से, एक इस तरीके से। तो सबसे पहले इस ग्राफ को हम समझ लेते हैं प्यारे बच्चों। इस ग्राफ में क्या समझना है कि जैसे ये मोटी लाइन है इस तरीके से, एक ये मोटी लाइन और एक ये मोटी लाइन, इन दो मोटी मोटी लाइनों के बीच जो होती है ना छोटी छोटी रेखा, टोटल दस रेखा होती है। और ये दस रेखा इसलिए होती है कि जब अगर हम कोई पॉइंट में निकाल लेते हैं तो उसको पॉइंट को बैठाने के लिए दिया जाता है, ठीक है। तो इस तरीके से इस बात को आपने समझ लिया। अब हम क्या करेंगे, सबसे पहले क्वाड्रेंट बना लेंगे। तो क्वाड्रेंट आइए सबसे पहले हम बना लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस तरीके से मैंने एक क्वाड्रेंट बना लिया, यानी चतुर्थांश बना लिया। अब आपको पता है कि हमारे पास ऊपर क्या होता है, तो ऊपर हमारे पास होता है y और नीचे क्या होता है, y माइनस वाला होता है, यानी y डैश कह सकते हैं। तो हम यहाँ पे नीचे कर देते हैं y डैश। आपको ये भी पता होगा कि इस साइड क्या होगा हमारे पास प्यारे बच्चों, x वाला होंगे, यानी जो भी संख्या होंगी ये प्लस वाले होंगे इस साइड, और इस साइड क्या होंगे प्यारे बच्चों, इधर ऋणात्मक वाले होंगे, यानी x डैश होंगे, ठीक है। ये मैंने कर दिया। अब क्या होगा प्यारे बच्चों, जैसे ये रेखा एक दूसरे को कहाँ इस बिंदु पे काट रहा है, तो इस बिंदु को कहते हैं मूल बिंदु, और मूल बिंदु पे जीरो कॉमा जीरो होता है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण एक से हम इसमें मान जो है बैठाएंगे। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, यानी यहाँ पे जीरो होता है, यहाँ पे रख लेते हैं एक, ठीक है। तो यहाँ पे हम एक लिख लेते हैं, यहाँ पे रखते हैं दो, यहाँ पे रखते हैं तीन, और यहाँ पे हम कर देते हैं चार, देन यहाँ पे पाँच करते हैं, और यहाँ पे छः कर देते हैं, और यहाँ पे हम सात कर देते हैं। आगे भी जा सकता है, जितना जागे ले सकते हो उतना कोई दिक्कत नहीं है। इधर वाले ऋणात्मक होंगे, माइनस का इधर हो जाएगा एक, ओके, इधर हो जाएगा माइनस का दो, और इधर हो जाएगा माइनस का तीन, देन ये हो जाएगा माइनस के चार, और ये हो जाएगा माइनस के पाँच। हमने पाँच कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो ये मैंने कर दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ऊपर वाले वाई वाले हैं सब होंगे प्लस का ऊपर, तो यहाँ रखते हैं प्लस का एक, और यहाँ प्लस का दो, देन यहाँ प्लस का तीन, और यहाँ प्लस का चार, और यहाँ प्लस का पाँच, और यहाँ प्लस का छः। हमने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। नीचे होंगे माइनस वाले, तो माइनस का एक कर देते हैं, ओके, यहाँ माइनस का दो कर देते हैं, माइनस का तीन कर देते हैं, देन माइनस का चार कर देते हैं, और माइनस का पाँच कर देते हैं। आप जितना चाहो उतना ले जा सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे देखेंगे समीकरण एक क्या कहता है कि x का मान यहाँ पे है प्यारे बच्चों चार, तो y का मान छः है, तो x का मान यहाँ चार है तो y का मान छः है, तो चार इधर से चलेगा और छः इधर से चलेगा, यानी इस बिंदु पे मिलेगा। और इस बिंदु का नाम रख देंगे प्यारे बच्चों छः कॉमा चार कॉमा छः रख देंगे, क्योंकि चार यहाँ है और y वाले इधर है। तो पहले हम x वाला लिखते हैं, तो x की वैल्यू चार, ओके, और छः हमारे पास है y वाला, तो छः हमने ये लिख दिया, ये कर दिया। अब इधर देख लेते हैं, x का मान छः है तो y का मान चार है। अब x का मान छः इधर है तो y का मान चार है, तो y का मान चार इधर है, तो कहने का छः इधर से चलेगा और चार इधर से चलेगा, तो इस बिंदु पे मिलेगा। अब यहाँ से क्या करेंगे, ये बिंदु आया तो इधर से चार चला, इधर से छः चला, तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं छः कॉमा चार, क्योंकि पहले हम x वाला लिखते हैं बाद में y वाला लिखते हैं। ये पहले x वाला और ये y वाला, यानी y वाला। तो x अक्ष को क्या कहते हैं, भुज कहते हैं, और y अक्ष को कोटि कहते हैं। याद रखना, ऑब्जेक्टिव याद रखना कि x अक्ष को भुज कहते हैं और y अक्ष को कोटि कहते हैं, ये भी ध्यान रखना आप लोग, ठीक है। हमने यहाँ पे कर दिया। अब क्या करेंगे, इन दोनों को मिला देंगे, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत प्यारे बच्चों। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इस बिंदु इस बिंदु को मिलाकर के एक रेखा खींच लेंगे इस तरीके से। तो जैसे ही रेखा खींचेंगे तो हमें लगता है क्या है, ये आर पर इधर चला जाएगा, कोई दिक्कत नहीं, इधर आप बढ़ा करके ले सकते हो। हम यहाँ पे क्या करते हैं, खींच लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ से इस, इस बिंदु से इस बिंदु को मैंने रेखा खींच लिया। तो आप लोग क्या करना, बीचों बीच बिंदु में डाल देना आप लोग जब भी पुट करना, ठीक है। हमने तो ऐसे ही खींच दिया, कोई दिक्कत नहीं है, हमने यहाँ पे खींच लिया। अब क्या करेंगे, ये समीकरण एक का काम हो गया। अब समीकरण दो में चलते हैं। समीकरण दो में क्या है प्यारे बच्चों, x का मान माइनस चार है तो y का मान जीरो है, तो जीरो यहाँ x पर भी होता है y पे भी होता है, तो y का मान यहाँ पे जीरो स्टार्ट करते हैं और x का मान माइनस चार है तो x वाला माइनस चार, तो माइनस चार इधर चलेगा तो यहाँ पे आएगा, तो x की वैल्यू माइनस चार लिख लो, यहाँ पे माइनस चार कॉमा में जीरो लिख लो, ठीक है। तो ये बिंदु एक आया, ठीक है। उसके बाद देख लेते हैं आगे, फिर x का मान जीरो तो y का मान चार, अब जीरो यहाँ पे y का मान चार, तो y का मान चार ऊपर जाएगा, यहाँ पे आएगा इस बिंदु पे, तो इस बिंदु का नाम हो जाएगा हमारे पास जीरो कॉमा चार, तो यहाँ पे लिखते हैं जीरो कॉमा चार, तो यहाँ कॉमा चार दे देते हैं। तो एक ये बिंदु आया और एक ये बिंदु आया, इस बिंदु इस बिंदु को मिला देंगे। तो चलो हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, मिला देते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। यहाँ से हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मिला देंगे, ओके। तो प्यारे बच्चों देख सकते हो यहाँ पे ये चार इस बिंदु को और इस बिंदु को, क्योंकि माइनस चार कॉमा जीरो ये बिंदु है ना, माइनस चार ये है जीरो, यहाँ पे हमने लिख दिया था। अब ये दोनों को मिला देंगे तो जहाँ पे कटेगा वहीं पे आंसर हो जाएगा। तो क्या करते हैं, इसको थोड़ा सा आगे बढ़ा करके इस तरीके से और मिला देते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने मिला दिया। अब मिलाने के बाद ये आंसर आ गया हमारे पास प्यारे बच्चों, जहाँ कटता है वहीं पे आंसर आता है। तो ये कटा, ये जो एक रेखा दूसरी रेखा को काटा, तीन पे काटा है, ठीक है। ये थोड़ा सा इधर बाहर साइड में हो गया था, इधर आ जाता तो हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे काटा। अब इसके नीचे क्या है प्यारे बच्चों, तीन है, यानी एक्स पर है तीन, ये तीन का एक्स पर, तो एक्स की वैल्यू तीन हो जाएगी। अब इधर से ये चलेगा तो ये कहाँ पे आएगा, सात पे आएगा, क्योंकि छः है और छः के बाद सात आता है, इसको आगे बढ़ाएंगे तो ठीक है ये सात आ जाएगा। तो इधर से ये चला तो यानी इधर से ये चलेगा तो ये वाई पर आएगा तो वाई का मान सात हो जाएगा।
कहने का मतलब नीचे से चलेगा तीन और इधर से चलेगा तो सात, तीन कॉमा यहाँ पे सात मिलेगा, ठीक है, तीन कॉमा सात, ओके। तो तीन वाला ये है एक्स वाला और इधर चलेगा तो ये वाई वाला होगा, तीन कॉमा सात पे कटा है, यानी इसका हल क्या हो जाएगा, एक्स का मान हो जाएगा तीन और वाई का मान हो जाएगा सात। तो हम लिख सकते हैं यहाँ पे कि अतः हल बराबर, अतः हल बराबर, तो हल क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों हमारे पास कि x की वैल्यू हमारे पास तीन हो जाएगी और y की वैल्यू हमारे पास कितनी हो जाएगी, सात हो जाएगी, और यही हमारे पास आंसर आ जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो हमने क्या किया, इस प्रश्न को सॉल्व कर लिया। अब क्या करते हैं, अगला प्रश्न लेते हैं।
आइए प्यारे बच्चों, अब हम क्या करते हैं, यहाँ पे दूसरा प्रश्न सॉल्व करते हैं। इस दूसरा प्रश्न को सॉल्व करेंगे। दूसरा प्रश्न क्या कहता है प्यारे बच्चों कि पांच पेंसिल तथा सात कलमों का कुल मूल्य पचास रुपया है, जबकि सात पेंसिल तथा पांच कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपया है, तो एक पेंसिल तथा एक कलम का मूल्य ज्ञात कीजिए। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे क्या है, एक कंडीशन है। क्या कंडीशन है, देखो पहला कंडीशन तो यहाँ पे है, ये जो आप देख रहे हैं यहाँ तक पहला कंडीशन है, ठीक है। पांच पेंसिल तथा सात कलमों का कुल मूल्य पचास रुपये, ये पहला कंडीशन, और दूसरा कंडीशन यहाँ छियालीस रुपया तक है, ठीक है। तो एक एक कंडीशन से एक एक समीकरण हमें प्राप्त हो जाते हैं। सबसे पहले हम लिखेंगे यहाँ पे हल, तो हम यहाँ पे लिखते हैं प्यारे बच्चों क्या हल, मैंने लिख दिया हल। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मान लेंगे कि माना एक पेंसिल का कीमत और माना एक कलम का कीमत, ठीक है। तो यहाँ पे लिखते हैं कि माना, यहाँ पे लिख देते हैं माना एक, एक पेंसिल, पेंसिल, एक पेंसिल का मूल्य बराबर, मूल्य बराबर, तो माना एक पेंसिल का मूल्य बराबर हम एक्स मान लेते हैं, ठीक है। अब वहीं पे मान लेते हैं कि माना एक कलम का मूल्य, लिख देते हैं बाबू कलम, कलम का मूल्य, ठीक है, मूल्य कितना मान ले, वाई रुपया मान लेते हैं। तो प्यारे बच्चों अब यहाँ हम आपसे पूछेंगे, यहाँ कहता है कि पांच पेंसिल तथा सात कलम का कुल मूल्य इतना है। तो प्यारे बच्चों अगर एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपया है तो पांच पेंसिल का कितना होगा, पांच एक्स होगा। जैसे अगर एक पेंसिल का मूल्य अगर दो रुपया है तो पांच पेंसिल का कितना होगा, पांच से दो में गुना कर दे, पांच दूनी दस। उसी तरीके से एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपया है तो पांच पेंसिल का कीमत कितना होगा, पांच एक्स होगा। तो हम यहाँ पे लिखते हैं शर्त एक के अकॉर्डिंग, क्या लिखते हैं प्यारे बच्चों, शर्त एक से। तो शर्त एक से चलते हैं तो यहाँ पे हो जाएगा पाँच एक्स और प्लस में सात कलम का कुल मूल्य इतना है। कहने का मतलब जो एक कलम का मूल्य वाई रुपया तो सात कलम का सात वाई हो जाएगा और बराबर में पचास हो जाएगा। ये हो जाएगा हमारे पास प्यारे बच्चों समीकरण एक। तो हमने लिख दिया समीकरण एक, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करते हैं, शर्त दो से चलते हैं। तो शर्त दो के अकॉर्डिंग चलते हैं प्यारे बच्चों। शर्त दो में क्या है कि सात पेंसिल तथा पांच कलमों का कुल मूल्य छियालीस रुपया। तो सात पेंसिल है यानी एक पेंसिल का मूल्य एक्स रुपया तो सात पेंसिल का हो जाएगा सात एक्स और प्लस में ये हो जाएगा पाँच वाई, तो हम लिखते हैं पाँच वाई और बराबर में कितना लिख देंगे प्यारे बच्चों, छियालीस रुपया, तो छियालीस रुपया हम लिख देंगे छियालीस। ये हमारे पास समीकरण क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, समीकरण दो हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे, दो कोऑर्डिनेट बनाएंगे और उन दो कोऑर्डिनेट की मदद से हम क्या करेंगे, ज्ञात कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं। हम यहाँ पे एक कोऑर्डिनेट बनाते हैं समीकरण एक का, चलो इस तरीके से हम क्या बनाते हैं समीकरण एक का एक कोऑर्डिनेट, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो ये हमारे पास समीकरण एक का रहेगा, ओके, और यहाँ पे समीकरण दो का हम बना लेते हैं, समीकरण दो का इस तरीके से। चलो कोई दिक्कत नहीं, हम बना लेते हैं यहाँ से इस तरीके से। अब इसमें हम क्या करते हैं, ये x की वैल्यू, ये y की वैल्यू, ये x ये y। चलो समीकरण एक का हम सबसे पहले देख लेते हैं। समीकरण एक में चलेंगे, x का मतलब x का मान रखेंगे तो y का मान आएगा, y का मान रखेंगे तो x का मान रखेगा आ जाएगा। तो हम क्या मान रख ले, तो प्यारे बच्चों अगर हम x का मान जीरो या वो इसका मान जीरो, चलो हम y का मान जीरो रख लेते एक बार। अगर हम y का मान जीरो रख लेंगे तो x का मान क्या होगा समीकरण एक में, तो प्यारे बच्चों हम यहाँ नीचे सॉल्व कर लेते। चलो ये पाँच एक्स है तो पाँच एक्स और प्लस में सात गुने में y के जगह पे हम जीरो रखेंगे तो बराबर में ये पचास हो जाएगा। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि पाँच एक्स और प्लस में सात में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो बराबर में पचास, तो ये आ जाएगा पाँच एक्स बराबर कह सकते हैं पचास, जीरो का तो वैल्यू नहीं, तो दस पचे पचास काट सकते हो, तो एक्स की वैल्यू आ जाएगी दस, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। तो एक्स की वैल्यू हमारे पास आ जाएगा प्यारे बच्चों दस, हमने यहाँ पे दस लिख दिया, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको चलो हम मिटा देते हैं, ये मैंने क्या किया मिटा दिया। अब हम क्या करेंगे, अगला पॉइंट लेंगे। अगला पॉइंट क्या कि अब हम क्या करेंगे, इसमें एक और कोऑर्डिनेट ज्ञात करना है ना, तो उसको ज्ञात करेंगे। अब y का मान जीरो रखे, अब y का मान कुछ और रखो या माइनस वाला रखो, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अगर पाँच दूना दस रख दे या सात इसका रख दे पाँच माइनस वाला रख सकते हैं क्या, अगर हम माइनस का दो रख दे तो सात दूना चौदह हो जाएगा, और चौदह हो जाएगा तो इधर इधर नहीं सात सात हो जाएगा, तो मान लो कि सात दूना चौदह और सात तिहाई रख दे, सात एक ज़्यादा हो जाएगा ना, तो कटने वाला नहीं है। आ, तो हम क्या रख दे प्यारे बच्चों, अगर माइनस में यहाँ पे सोचना पड़ेगा, यहाँ पे अगर माइनस तीन रखते हैं पाँच से तो आ जाएगा पाँच तीन पंद्रह, हाँ हाँ प्लस का तीन रख दो ना, क्या दिक्कत है, प्लस का आ जाएगा तो उधर जाएगा माइनस का। तो अगर x का मान हम तीन रखते मान लो x का मान तीन, तो इसमें हम पुट करते हैं पाँच गुने में x का जगह पे तीन और प्लस के सात वाई और बराबर में पचास। अब क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों कि सात वाई बराबर में क्या हो जाएगा पचास, तो पचास पाँच तीन पंद्रह प्लस का पंद्रह पक्षांतर करेंगे तो माइनस का पंद्रह हो जाएगा। अब ये सात वाई बराबर में पचास में से पंद्रह जाएगा तो कितना होगा प्यारे बच्चों, अगर हम 50 में से 15 को घटा देते हैं तो कितना होगा, 35 हो जाएगा ना, 35। ओके, अब सात पचे पैंतीस हम काट सकते हैं, तो y की वैल्यू आ जाएगी बाबू 5। y की वैल्यू क्या आ जाएगी, 5 आ जाएगी। तो हम y की वैल्यू रख सकते हैं 5, ठीक है, हमने रख दिया। यानी अगर हम x का मान 3 रखें तो y का मान 5 आ गया। अब हम क्या करते हैं, इसको इरेज कर देते हैं, क्या दिक्कत है, चल भाई तू यहाँ से मिट जा। ओके, हमने क्या किया, इसको इरेज कर दिया। अब हम क्या करेंगे, समीकरण 2 का मान पुट कर देंगे। तो समीकरण 2 में रख करके देखते हैं। ओके, अब समीकरण 2 में क्या मान रखें कि आ जाए। अगर हम x का मान मान लो या y का मान 0 मान सकते हैं, 0 मान लेंगे तो हो सकता है कि पॉइंट में है, पॉइंट वाला हम नहीं लेना चाहते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके लिए अगर माइनस का 2 रख दे अगर y के जगह पे, तो पाँच दूना कितना हो जाएगा 10, उधर जाएगा तो कितना 36, नहीं कटेगा। आ, 2 रख दिए तो अगर मान लो पाँच दूना दस, प्लस का 2 रखेंगे तो आ जाएगा। मान लो कि अगर y के जगह पे 2 रख दिए प्लस का, y के जगह पे प्लस का 2 रखते हैं तो ये हो जाएगा सात एक्स और प्लस में y के जगह पे 2 तो पाँच दूना दस ना हो जाएगा 10 और बराबर में 46, ठीक है। तो सात एक्स बराबर में छियालीस और प्लस है तो ये माइनस हो जाएगा, तो ये घट जाएगा। तो इसके लिए हम क्या करेंगे बाबू, माइनस का 2 रख लेते हैं। क्या करते हैं, माइनस का 2 रख लेते हैं, ठीक है। तो अगर y के जगह पे अगर माइनस का 2 रखते हैं तो पाँच दूना दस है ना, तो पाँच दूना दस यानी ये माइनस का 10 हो जाएगा। तो इसको हम लिख सकते हैं माइनस का 10, माइनस का 10, ये माइनस का 10 पक्षांतरण करेंगे तो प्लस का 10 हो जाएगा। तो सात एक्स बराबर में छियालीस से दस कितना होता है छप्पन, काट दो सात अठे छप्पन, कट गया। तो x की वैल्यू आ जाएगी 8, x की वैल्यू क्या हो जाएगी बाबू 8 आ जाएगी। तो हम क्या करेंगे, x के जगह पे 8 रख देंगे, हमने रख दिया 8। ओके, अब हम क्या करेंगे, x का मान अगर माइनस के 3 मान लेते हैं तो सात तिया इक्कीस आ जाता है, सात तिया इक्कीस, इक्कीस आ जाता है तो उधर जाएगा। यानी अगर हम माइनस के 3 अगर मानेंगे तो अगर हम यहाँ पे प्लस का अगर 3 मान लेते हैं, चलो तो सात तिहाई इक्कीस, तो कहने का मतलब अगर 46 में से 21 घटाएंगे तो कितना होगा, 6 में से गया तो 5, 4 में से 2 गया तो 2, 25 कटेगा, हाँ कट जाएगा। तो कहने का मतलब अगर हम माइनस तीन मान लेते हैं, माइनस तीन माने थे ना, नहीं प्लस का 3 मानो, अगर हम x का मान प्लस का 3 मान ले तो क्या होगा। तो आइए हम इसको सॉल्व करके देखते हैं प्यारे बच्चों। चलो भाई तू यहाँ से हट जा, अब हम क्या करेंगे, सॉल्व करके देखेंगे। आप लोग देख सकते हो आपके कॉपी में आप लिख करके भी रख सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चों, है ना, इसमें डिटेल से आप सॉल्व कर सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं। अब चलो हम यहाँ पे क्या करते हैं बाबू, हमने क्या किया, सात एक्स है ना, तो सात गुने में एक्स की जगह पे तीन, ठीक है, और प्लस के पाँच वाई बराबर में छियालीस है ना। यहाँ पे क्या होगा, पाँच वाई बराबर में छियालीस और सात तीन इक्कीस, प्लस का इक्कीस रहेगा, पक्षांतर करेंगे तो माइनस के इक्कीस होगा। तो पाँच वाई बराबर में क्या होगा, छियालीस में से इक्कीस घटाओ, छियालीस में से इक्कीस घटेगा, छः में से एक गया तो बाबू पाँच है ना, छः में से गया तो पाँच, अब चार में से दो जाएगा तो दो है ना, अब यहाँ से y से काटो, पचा पच्चीस कट गया, तो y की वैल्यू पाँच आ गई ना, तो y की वैल्यू हम पाँच रख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है ना। तो आप कहने का मतलब ये हुआ कि आप इसको हमें क्या करना होगा प्यारे बच्चों, ग्राफ पे सॉल्व करना होगा। ये तो बहुत सिंपल था, हमने क्या किया इसको सॉल्व कर दिया, अब ग्राफ पे सॉल्व करेंगे। तो आइए प्यारे बच्चों हम इसको क्या करते हैं, ग्राफ पे सॉल्व करते हैं।
आइए प्यारे बच्चों अब हम सॉल्व करते हैं पहला का दूसरा, ठीक है। तो पहला के दूसरा का ये हमारे पास कोऑर्डिनेट है, तो ये समीकरण एक का कोऑर्डिनेट और ये हमारे पास समीकरण दो का कोऑर्डिनेट। हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसमें सबसे पहले हम क्वाड्रेंट बना लेंगे, यानी चातुर चतुर्थांश बना लेंगे। तो आइए चतुर्थांश बना लेते हैं। तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने क्या किया है, क्वाड्रेंट बना लिया। आप चाहो तो बीचों बीच कर सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं, लेकिन हमने क्या किया इस साइड से, ताकि हमारा ये जो मान है ना वो पुट हो जाए, ठीक है। क्योंकि x का मान जो है अधिकतम दस है, यानी इधर जो भी होगा दस वाले हमको लाइन लेना ही पड़ेगा, इसलिए हमने इस साइड में कर दिया। अब हमको पता है कि प्यारे बच्चों इस साइड ये हमारे पास क्या होते हैं, एक्स वाले होते हैं, और इस साइड क्या होते हैं, एक्स माइनस वाले होते हैं। ऊपर क्या होते हैं, वाई वाले होते हैं, और नीचे क्या होते हैं प्यारे बच्चों, वाई डैश वाले होते हैं, यानी वाई माइनस वाले होते हैं, ठीक है। तो हमने ये कर दिया, यहाँ पे देख सकते हो नीचे। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसमें हम मान पुट करेंगे। तो हम पहले कर देते हैं क्या, ये हमारे पास प्लस का एक होगा, ये प्लस का दो होगा, प्लस का तीन होगा, देन ये प्लस का चार, ये प्लस का पाँच, प्लस का छः, प्लस का सात, प्लस का आठ, प्लस का नौ, प्लस का हमारे पास ये हो जाएगा दस। आप चाहो तो ग्यारह भी कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, हमने कर दिया। इस साइड होगा माइनस वाला, तो माइनस का एक, ठीक है, उधर होगा माइनस का दो, हमने कर दिया, ओके। और सॉरी लाइट ऑफ हो गई है, है ना। चलो अब ये ऑन हो गया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों कि अब ऊपर ले जाएंगे, तो ऊपर क्या होगा, यहाँ पे प्लस का हमारे पास क्या हो जाएगा, एक हो जाएगा, प्लस का दो, प्लस का तीन, प्लस का चार और प्लस का पाँच और प्लस का यहाँ पे छः हो जाएगा, प्लस का सात हो जाएगा। ये मैंने कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। अब हम इसमें मान पुट करते हैं, नीचे भी क्या हो जाएगा, इधर माइनस का एक, माइनस का दो, ओके, और माइनस का तीन, माइनस का चार आप कर सकते हो। चलो आप पुट करते हैं। समीकरण एक में हम देख रहे हैं यहाँ पे प्यारे बच्चों कि यहाँ पे क्या है, x का मान दस है तो y का मान जीरो है, तो x का मान दस यहाँ पे हो जाएगा, y का मान जीरो यहाँ पे हो जाएगा। जीरो देखो मूल बिंदु पे क्या होता है, x भी जीरो y भी जीरो होता है, तो जीरो यहीं पे रहेगा और x का मान दस है तो इधर चलेगा, तो इधर आ जाएगा। इस बिंदु का नाम हो जाएगा दस कॉमा जीरो, तो हम इस बिंदु का नाम लिख सकते हैं दस कॉमा जीरो, ठीक है, हमने कर दिया। अब x का मान तीन तो y का मान पाँच, अब x का मान तीन ये है और y का मान पाँच है, तो इधर से चलेगा y का मान पाँच ही और x का मान तीन, तो यहाँ पे आएगा, इस बिंदु पे आएगा, ठीक है। इधर से पाँच चला, इधर से तीन चला, तो इसी बिंदु पे मिलेगा। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं तीन कॉमा पाँच, ठीक है। तो यहाँ पे लिख देते हैं तीन कॉमा पाँच, कोई दिक्कत नहीं। अब इन दोनों को हम क्या करेंगे प्यारे बच्चे, जो जो बिंदु है एक दस पर एक ये, ये दोनों को हम क्या करेंगे मिला देंगे। तो आइए मिला देते हैं हम।
तो जैसा कि आप देख सकते हैं इसको हमने मिला दिया इस बिंदु से इस बिंदु को, ठीक है। ये हमारे पास समीकरण एक था, हम लिख देते हैं यहाँ पे ये हमारे पास जो है वो समीकरण एक का था, ठीक है। हमने एक का रेखा बना दिया, ये जो सरल रेखा है। अब दूसरी सरल रेखा देखते हैं। तो हमारे पास क्या है समीकरण दो में, समीकरण दो में क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे x का मान आठ है तो y का मान माइनस दो है, तो x का मान आठ यहाँ पे चला, y का मान माइनस दो है तो y का मान माइनस दो यहाँ पे नीचे, तो ये इधर से चलेगा, ये इधर से चलेगा, तो इस बिंदु पे मिलेगा प्यारे बच्चों। तो इस बिंदु पे हम लिख सकते हैं आठ कॉमा माइनस के दो है, ये मैंने कर दिया। अब यहाँ से देख लेते हैं आगे पॉइंट कि x का मान तीन है तो y का मान पाँच है। अब x का मान तीन ये है और y का मान पाँच ये है, तो यहाँ से ये चला, यहाँ से चला, यानी इसी बिंदु पे मिला, तो इस बिंदु को इस बिंदु से मिला देंगे। तो आइए हम मिला देते हैं प्यारे बच्चों इस बिंदु से इस बिंदु को, क्या दिक्कत है। और आपको पता है कि जहाँ पे कटता है वहीं पे आंसर होता है, सबको पता है प्यारे बच्चों। तो हम इसको क्या करते हैं, मिला देते हैं। ये लो भैया हमने मिला दिया, ठीक है। यानी अरे यार देखो ये थोड़ा सा बाहर हो गया, इस बिंदु को लाना था, हमने गलत तरीके से ये रख लिया था। तो आप देखो अब तो ये समझ गए हो कि कैसे होगा, है ना, इसको आ, मिला देंगे तो ओके। आपने ये कट, आ, मतलब ये समझो कि ये थोड़ा सा साइड में चला गया है, हमने इसको सही से प्रॉपर नहीं रखा है, नहीं तो ये बिंदु इस पर आना चाहिए और इस पर देखो दोनों साइड हो गया। चलो मतलब इस पर कटेगा तो यानी तीन कॉमा पाँच पे कटेगा, तो हम कह सकते हैं कि इसका जो आंसर होगा ना बाबू तीन कॉमा पाँच होगा। तो हम लिख सकते हैं कि अतः हल बराबर, अतः हल बराबर क्या हो जाएगा तीन कॉमा पाँच, तो यानी x का मान तीन और y का मान पाँच हो जाएगा। तो x का मान क्या हो जाएगा बाबू तीन और y का मान क्या हो जाएगा पाँच हो जाएगा। हमने कर दिया, यही हमारे पास आंसर निकल करके आ गया, ठीक है। आप किसी भी विधि से सॉल्व करोगे तो यही आंसर आएगा, कोई दिक्कत नहीं ना दिक्कत प्यारे बच्चों, ये आपने क्लियर कर लिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, आगे हम देखते हैं।
क्या करते हैं प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न सॉल्व करते हैं। प्रश्न क्रमांक यहाँ पे ले लेते हैं प्यारे बच्चों, कौन सा, तो दूसरा ले लेते हैं, ठीक है। दूसरा पे यहाँ पे देख सकते हैं, दूसरा में टोटल कितने क्वेश्चन, तीन प्रश्न है। इसमें क्या बताना है जरा देख लीजिए। दूसरा प्रश्न कहता है कि अनुपातो ए वन बटा ए टू कॉमा बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न समीकरण युग्म द्वारा निरूपित रेखाएं एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करती है, समांतर है अथवा संपाती है। कहने का मतलब आपको बता है, बताना है कि बाबू प्रतिच्छेदी करती रेखा या समांतर है अथवा संपाती, ये आपको कंडीशन बताना है। तो ये आप यहाँ पे देख लीजिए। अगर प्यारे बच्चों जब हम दो समीकरण का तुलना करते हैं, अगर ए वन बटा ए टू बराबर नहीं बी वन बटा बी टू, तो इसका ग्राफ कैसा होता है, प्रतिच्छेदी करती रेखा होती है, ठीक है। अगर वहीं बात कर ले कि ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू बराबर सी वन बटा सी टू, ये तीनों बराबर आता है, तो इसका ग्राफ जो होता है संपाती रेखा है। संपाती रेखा कहने का मतलब होता है कि एक रेखा अगर ऐसे गया तो दूसरा रेखा वहीं पर चढ़ जाएगा, ठीक है। और प्रतिच्छेदी रेखा का मतलब ये हुआ कि एक रेखा ऐसे गया तो दूसरा रेखा एक दूसरे को काटेगा, है ना, उसे प्रतिच्छेदी रेखा कहते हैं, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि अगर ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा बी टू और बराबर नहीं सी वन बटा सी टू आता है तो इसका ग्राफ कैसा होता है? तो ग्राफ होता है समांतर रेखाएँ। कैसा होता है बाबू ग्राफ? समांतर रेखाएँ होती है, इस बात को ध्यान रखना। समांतर रेखा का मतलब ये हुआ कि एक रेखा ऐसे गया ना तो दूसरा रेखा ऐसी ही जाएगा, यानी बीच की गैप जो होगी वो समान होगी। तो इस बात को आपने क्या किया? क्लियर कर लिया, इसमें कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, तो ये क्लियर हो गया। अच्छा, जो प्रतिच्छेदी करती रेखाएं होती है उसके एक हल होते हैं, यानी अद्वितीय हल होते हैं, और ये संगत होता है कि असंगत? तो प्यारे बच्चों ये संगत होता है। कैसा होता है? संगत होता है, इस बात को ध्यान रखना, संगत होता है, ठीक है। वही बात करते हैं ए वन बटा ए टू बराबर बी वन बटा टू बराबर सी वन बटा सी टू, ये संपाती रेखाएं होती है और इसके इनके जो हल होते हैं ना अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं। क्यों? क्योंकि इनकी रेखा जो होता है एक रेखा पर दूसरी रेखा चढ़ जाती है, तो एक रेखा पर तो अनंत बिंदु होती है, अनंत बिंदु होती है, और इसी रेखा पर दूसरा रेखा चढ़ जाता है, इसका मतलब ये अनंत हल हो जाते हैं। अगर वही बात करें अगर प्रतिच्छेदी वाला, तो ये इस पर तो अनंत बिंदु होती है, मान लेते हैं अगर अगला बिंदु काट दिया अगला रेखा, तो ये प्रतिच्छेदी रेखा हो, तो यहाँ एक बिंदु पर काटता है, इसलिए इसका एक हल होता है, ठीक है। तो ये भी आपने समझ लिया, तो ये संगत होते हैं। अब हम क्या करते हैं, इसको मिटा देते हैं, चल भाई यहाँ से। तो देखो कंसेप्ट को आपको क्या करना है बाबू, क्लियर करते चलना है। तो ये भी संगत होते हैं, ये संपाती रेखाएं होते हैं ना, तो ये भी क्या होते हैं प्यारे बच्चों, संगत ही होते हैं, या दूसरे शब्द में आश्रित भी कह सकते हैं, संगत, ठीक है। तीसरा नंबर क्या होता है, असंगत है। समांतर रेखाएं वाले क्या होता है, इसका जो हल होता है कैसा, तो असंगत टाइप के होते हैं। तो यहाँ पे लिख देते हैं असंगत, ठीक है प्यारे बच्चों। तो ये असंगत हमने लिख दिया है। मच्छर बैठ रहा है क्या, असंगत होते हैं, ठीक है, असंगत, ओके, हाँ ठीक है, असंगत होते हैं, दिख रहा है ना। तो आपने ये क्लियर कर लिया। अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, एक एक पॉइंट को हम सॉल्व करते हैं कि संगत है या असंगत है, है ना। देखो बाबू, पहला प्रश्न को सॉल्व करते हैं, तो इसको हम तुलना करेंगे ए वन बटा A two comma B one बटा B two comma C one बटा सी टू पे। तो हम यहाँ पे मान पुट कर लेते हैं समीकरण एक वाले का, ये समीकरण एक है और ये समीकरण हमारे पास दो है। तो समीकरण एक में हम मान पुट कर लेते हैं, क्या पुट करेंगे, ये ए वन है, ये बी वन, ये सी वन है। तो ए वन की वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, ए वन की वैल्यू हमारे पास है पाँच एक्स है ना, तो उसमें पाँच लेंगे, चर वाला मान नहीं लेते, ओनली और चर वाला, ठीक है। ए वन हो गया, बी वन का मान क्या है हमारे पास, तो बी वन का माइनस चार है, हम माइनस चार लेंगे। उसके बाद सी वन का मान क्या है, तो सी वन का मान आठ है, तो हम आठ ले लेंगे। उसी बात दूसरे समीकरण में हम ए टू लिखेंगे, ए टू का मान कितना है प्यारे बच्चों, तो ए टू का मान सात है, हम सात लेंगे गुने में। बी टू का मान कितना है छः, तो हम लिखेंगे बी टू का मान बाबू छः, हमने छः लिख दिया। उसी तरीके से सी टू का मान कितना है प्यारे बच्चों, तो सी टू का मान है माइनस के नौ, तो हमने माइनस का नौ लिख दिया। कोई दिक्कत नहीं है ना दिक्कत प्यारे बच्चों, हमने ये क्या, क्या किया, <laughs> मान को रख दिया। अब हम तुलना करेंगे, चलिए ए वन बटा ए टू, यहाँ से लिख देना हल, ओके हल।
ए वन बटा में ए टू, चलो मान पुट करते हैं। ए वन की वैल्यू कितना है? पाँच, उसके बाद ए टू की वैल्यू कितना है? सात। चलो ये एक पॉइंट ये आ गया। अब हम ए वन बटा ए टू हो गया, बी वन बटा बी टू पे देख लेते हैं। बी वन बटा बी टू, बी वन का मान कितना है? बी वन का मान है माइनस के चार और बी टू का मान है छः। कटने वाला है क्या? कटने वाला है। दो दूनी चार काटो, तीन दूनी छः काटो, तो आ जाएगा माइनस के दो बट्टा तीन। आगे देखते हैं, सी वन बटा में सी टू देख लेते हैं। तो सी वन का मान कितना है प्यारे बच्चों? सी वन का मान है आठ और सी टू का मान क्या है? माइनस के नौ। तो प्यारे बच्चों अब हम यहाँ पे क्या कंडीशन देखेंगे, हम यहाँ पे देख रहे हैं ए वन बटा ए टू का मान पाँच बट्टे सात, बी वन बटा बी टू का मान है माइनस के दो बट्टे तीन। कहने का मतलब ए वन बटा ए टू का जो मान है, जो मान आया वो इस मान के तो बराबर नहीं ना आ रहा है, नहीं आ रहा है। तो हम कह सकते हैं कि ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा में बी टू। क्यों? क्योंकि इसका जितना मान है उतना मान इधर नहीं आया, तो ये बराबर नहीं है। और इस प्रकार के जब कंडीशन होते हैं तो वो क्या होता है, उसका ग्राफ कैसा होता है, प्रतिच्छेदी या संपाती या समांतर रेखा है। तो आप देख सकते हैं ए वन बटा ए टू बराबर नहीं बी वन बटा बी टू आता है, तो उसका ग्राफ कैसा होता है, प्रतिच्छेदी होता है। तो वही तो बताना है कि प्रतिच्छेदी है या समांतर अथवा संपाती, यही कंडीशन बताना है। तो ये निकल करके आ गया बाबू प्रतिच्छेदी, है ना। तो हम लिख लिख सकते हैं कि अतः इसका प्रतिच्छेदी रेखा है, अतः यह अतः अतः यह समीकरण यह समीकरण समीकरण का ग्राफ कैसा है बाबू, ग्राफ जो है ना वो प्रतिच्छेदी है, प्रतिच्छेदी, ओके, प्रतिच्छेदी रेखाएं हैं या रेखा है, प्रतिच्छेदी रेखा है, ओके। कोई दिक्कत? इसका ग्राफ कैसा है बाबू, प्रतिच्छेदी रेखा है, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। तो आपने इसको कंडीशन में समझ लिया, ओके। आगे बढ़ते हैं प्यारे बच्चों, दूसरा को देख लेते हैं, दूसरा का दूसरा। तो दूसरा का दूसरा का हम सॉल्व करेंगे तो वही बात है, ये A one B one C one हम यहाँ पे लिख देते हैं। ए वन का मान क्या है, ए वन का मान है प्यारे बच्चों नौ, कॉमा बी वन का मान क्या है प्यारे बच्चों, बी वन का मान है तीन, कॉमा सी वन का मान क्या है बारह। उसी तरीके से ए टू का मान क्या है, तो ए टू का मान है प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं अठारह। उसके बाद बी टू का मान क्या है प्यारे बच्चों, तो बी टू का मान यहाँ पे देख सकते हैं छः है ना, तो हम छः लिखेंगे, कॉमा सी टू का मान कितना है प्यारे बच्चों, तो सी टू का मान चौबीस है, तो हम लिखेंगे चौबीस, ओके, हमने लिख दिया। अब ए वन बटा ए टू पे तुलना करेंगे, चलिए यहाँ पे तुलना करते हैं, है ना, ओके। ए वन बटा ए टू, तो हम यहाँ पे लिखेंगे ए वन बटा में ए टू बराबर ए वन मान है नौ और ए टू का मान है अठारह, काटेंगे नौ दूना अठारह तो एक बटा दो आ जाएगा, आएगा कि नहीं। अब वहीं हम बात करते हैं ए वन बटा ए टू हो गया, बी वन बटा में बी टू, है ना, तो बी वन कितना है प्यारे बच्चों, तो बी वन हमारे पास तीन है और बी टू कितना है बाबू, तो बी टू हमारे पास छः है, तो हमने छः लिख दिया।
अब यहाँ से क्या करेंगे बाबू, बी वन है ये, बी टू ये है और तीन बटा छः है, तो बी वन का मान देख लेते बाबू। तो बी वन हमारे पास तीन है, तो तीन दूना छः काटो तो एक बटा दो ही आएगा, है ना, काटेंगे तो। अब हम सी वन बटा सी टू का देख लेते हैं, तो सी वन बटा में सी टू, तो सी वन का मान कितना है बारह, ओके, और सी टू का मान कितना है चौबीस। जब इसको काटेंगे बारह दूना चौबीस तो एक बटा दो ही आएगा। तो हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों, क्या कह सकते हैं, इसको कह सकते हैं कि ये जो आया ए वन बटा में ए टू बराबर आया बी वन बटा में बी टू और बराबर आया सी वन बटा में सी टू। यही ना, तीनों बराबर, एक बटा दो, एक बटा दो, एक बटा दो, तीनों बराबर है, तो हमने तीनों बराबर कर दिया। और इस प्रकार का जब कंडीशन होता है तो कैसा होता है, मैंने पीछे वाले पेज पे बताया ना था, इस प्रकार का जब भी होता है तो प्यारे बच्चों ग्राफ जो होता है ना संपाती होता है, यानी एक रेखा पर दूसरी रेखा चढ़ जाती है। तो हम लिखेंगे अतः, अतः इस समीकरण का, इस समीकरण का, समीकरण का ग्राफ कैसा है बाबू, ग्राफ, ग्राफ संपाती है, लिखेंगे संपाती, संपाती है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो आपने क्या किया, संपाती वाला कंडीशन बता दिया, ठीक है, तो ये हमने कर दिया। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न को देख लेते हैं। तो तीसरा ये हमारे पास है, क्या है प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लो कि ए वन का मान छः है, बी वन का मान माइनस के तीन है और सी वन का मान क्या है दस है। अब हम क्या करेंगे, ए टू का मान क्या है प्यारे बच्चों, ए टू का मान दो है कॉमा बी टू का मान क्या है प्यारे बच्चों, बी टू का मान हमारे पास है माइनस के वाई है ना, इसमें एक छिपा रहता है तो माइनस के ये एक हो जाएगा। और सी टू का मान क्या है प्यारे बच्चों, तो सी टू का मान हमारे पास नौ है, हमने नौ कर दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे ए वन बटा ए टू कमा बी वन बटा बी टू पे। चलो तुलना करते हैं, ओके। तो हम यहाँ पे लिखते हैं ए वन बटा में ए टू, ए वन हमारे पास कितना है छः है और ए टू कितना है दो है, काटेंगे दो तिहाई छः यानी एक बटा में नहीं दो तिहाई छः तीन आएगा ना, तो हम यहाँ पे तीन लिखेंगे, सॉरी मेरे भाई सॉरी, ओके। तो हम यहाँ पे लिखते हैं, चलो दो तिहाई छः यानी तीन आएगा। चलो बी वन बटा बी टू ना, तो हम यहाँ पे लिखते हैं बी वन बटा में बी टू, तो बी वन कितना है, बी वन हमारे पास माइनस तीन है और बी टू कितना है माइनस के एक है, माइनस माइनस कैंसिल यानी तीन आएगा, ठीक है। अब हम सी वन बटा सी टू देखेंगे, तो हम प्यारे बच्चों सी वन बटा में सी टू अगर ट्राई करते हैं तो सी वन हमारे पास दस है और सी टू हमारे पास नौ है। प्यारे बच्चों ये तो कटेगा ही नहीं, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि दो चीज़ बराबर है, ए वन बटा ए टू का वैल्यू तीन, बी वन बटा बी टू का वैल्यू तीन है, तो दोनों बराबर है लेकिन तीसरा बराबर नहीं है, दस बटा नौ है, ये बराबर है क्या, नहीं है प्यारे बच्चों बराबर। तो हम कह सकते हैं कि अतः ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा बी टू के, लेकिन तीसरा बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू के। अब क्या करेंगे, हम लिखेंगे कि ये तो बराबर नहीं हुआ, तो इस प्रकार के जो कंडीशन आते हैं समीकरण में, तो इसका ग्राफ कैसा होता है प्यारे बच्चों, तो समांतर रेखाएं होता है। तो लिखेंगे अतः, अतः ग्राफ, ग्राफ क्या होगा बाबू, समांतर रेखाएं होंगे। स, अरे रे रे, इसको मिटाना दो, समांतर रेखाएं होंगे। कैसा होगा प्यारे बच्चों ग्राफ, समांतर, समांतर रेखाएं, रेखाएं होंगे, रेखाएं हैं, समांतर रेखा है। हमने कर दिया प्यारे बच्चों, ये कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, कंडीशन यहाँ पे क्लियर हुआ। आगे बढ़ते हैं, तीसरा प्रश्न को देख लेते हैं। तीसरा में टोटल प्यारे बच्चों कितने प्रश्न हैं, पांच प्रश्न है ना, तो पांचों प्रश्न को हम सॉल्व करेंगे। तो पांचवा का यानी तीसरा का पहला प्रश्न ले लेंगे। तो यहाँ पे कहता है क्वेश्चन क्या कि अनुपातों ए वन बटा ए टू कमा बी वन बटा बी टू और सी वन बटा सी टू की तुलना कर ज्ञात कीजिए कि निम्न रैखिक समीकरण के युग्म संगत है या असंगत, संगत है या असंगत। प्यारे बच्चों कोई दिक्कत नहीं, हम जान लेंगे। यहाँ पे संगत असंगत के बारे में हम लिख देते हैं। आपको पता ही था कि ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं होता है बी वन बटा में बी टू, तो ये कैसा होता है, इसका हल संगत होता है प्यारे बच्चों, संगत हमने लिख दिया था। और वही हम बात करते हैं ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू और बराबर सी वन बटा में सी टू, तो इसका हल कैसा होता है, इसका भी संगत होता है। कैसा होता है, संगत होता है। संगत को हम अविरोधी कहते हैं और असंगत को विरोधी कहते हैं, इस बात को ध्यान रखना। वही हम बात करते हैं कि ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटा में सी टू, तो असंगत होता है। इसका हल कैसा होता है, असंगत, ठीक है, इस बात को ध्यान रखना। संगत को क्या बोलते हैं प्यारे बच्चों, अविरोधी बोलते हैं, और असंगत को विरोधी बोलते हैं, ठीक है। तो इसका हम पहला प्रश्न लेते हैं, इसमें हमें बताना है संगत असंगत के बारे में। यहाँ पे क्या कहता है प्यारे बच्चों, देख सकते हैं कि तीन एक्स प्लस के दो वाई बराबर में पाँच कॉमा दो एक्स माइनस के थ्री वाई बराबर में सात। संगत असंगत बताना है, बड़ा सिंपल है, वही तुलना करना ए वन बटा ए टू पे ही, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख लेते हैं सबसे पहले, ये हमारे पास तीन एक्स है और प्लस के दो वाई है और ये प्लस का पाँच है, पक्षांतर करेंगे माइनस के पाँच बराबर में जीरो, ये समीकरण एक हो जाएगा। समीकरण दो को तोड़ लेते हैं, यहाँ पे दो एक्स है तो दो एक्स माइनस के तीन वाई, अब ये प्लस का सात है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस के साथ बराबर में जीरो हो जाएगा, हेलो, है ना, बराबर में जीरो हो जाएगा। तो ये हमारे पास समीकरण दो हो जाएंगे, है ना, समीकरण दो, करेक्ट। ये आ गया। अब ए वन बटा ए टू कॉमा बी वन बटा बी टू पे तुलना कर देंगे।
ठीक है, तो आइए तुलना करते हैं, ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू, है ना। तो ए वन बटा ए टू, ए वन का मान कितना है यहाँ पे तीन हो जाएगा, आपको पता ही होगा ये ए वन है ये ए टू है, तो ए वन हमारे पास तीन है और ए टू हमारे पास यहाँ पे दो है, हम डायरेक्ट कर दिए, ठीक है, कॉमा बी वन बटा में बी टू, तो बी वन का मान कितना है, बी वन का मान दो है और बी टू का मान माइनस के तीन है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस के तीन, कॉमा सी वन बटा में सी टू, सी वन बटा में सी टू, तो सी वन का मान है माइनस के पाँच और सी टू का मान है माइनस के सात, माइनस से माइनस कैंसिल, पाँच बटा सात। तो हम यहाँ पे कह सकते हैं ये तीन बटा दो है और ये दो बटा माइनस के तीन, ये दोनों तो बराबर हो ही नहीं सकते क्योंकि इसमें माइनस है। गलती से आप माइनस, माइनस छोड़ करके ये नहीं बराबर कर देना, नहीं तो फिर अनर्थ हो जाएगा, गलती आंसर गलत आ जाएगा, ठीक है। यहाँ पे लिख लेना आप लोग हल, ठीक है, ये हल हो रहा है। तो हम कह सकते हैं कि बाबू ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं है यहाँ पे बी वन बटा में बी टू, ठीक है। तो जब ये बराबर नहीं है तो इस प्रकार का देख लो संगत होगा या असंगत। तो प्यारे बच्चों ग्राफ कैसा होता है, तो प्रतिच्छेदी और एक हल होते हैं यानी अद्वितीय हल होते हैं, लेकिन इस प्रकार का मैंने बता दिया था कि संगत होता है। कैसा होता है प्यारे बच्चों, संगत होता है। तत् लिखेंगे अतः यह समीकरण संगत है, लिखते हैं अतः, अतः यह समीकरण प्यारे बच्चों कैसा लिखेंगे, अतः यह समीकरण संगत है, संगत है, ठीक है, हमने लिख दिया। आइए इसका दूसरा ले लेते हैं, दूसरा का तुलना कर लेते हैं। दूसरा का यहाँ पे लिखेंगे हल, ओके, मैंने लिखा हल, ओके। अब यहाँ पे लिखेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण को लिख लेते हैं अच्छा से। ये दो एक्स है माइनस के तीन वाई है, प्लस के आठ है, पक्षांतर के माइनस के आठ बराबर में जीरो, ये समीकरण एक। अब इसमें देख लेते हैं फोर एक्स माइनस के छः वाई और प्लस का है, ये आ जाएगा माइनस के नौ बराबर में जीरो, ये हो जाएगा समीकरण, समीकरण दो हो जाएगा, ठीक है, आ गया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लेते हैं ए वन बटा ए टू, बी वन बटा बी टू, इस सब पे तुलना कर देंगे, है ना। तो चलिए ए वन है ये, ये ए टू है, ये सब तो जान ही गया, अब डायरेक्ट तुलना कर लेते हैं। ए वन बटा में ए टू बराबर क्या होगा, ए वन दो है और ए टू चार है, हमारे पास कितना दो दूनी चार यानी एक बटा दो आ जाएगा। उसी तरीके से बी वन बटा में बी टू, तो बी वन का मान कितना है प्यारे बच्चों, बी वन का मान है हमारे पास माइनस के तीन। अ, सर थोड़ा पानी दीजिएगा। हाँ, तो बी वन, बी वन का कितना है माइनस के तीन हो जाएगा, और बी टू का मान कितना है प्यारे बच्चों, तो बी टू का मान है माइनस के छः है, तो माइनस के छः। अब ये क्या होगा, माइनस से माइनस कट जाएगा तो तीन दूना छः हम काट सकते हैं, तो कहने का मतलब ये एक बट्टा दो आ जाएगा, ठीक है। ये माइनस से माइनस भी कैंसिल हो जाएगा ना। अब वहीं बात करते हैं सी वन बटा में सी टू, तो सी वन हमारे पास कितना है प्यारे बच्चों, तो सी वन हमारे पास क्या है, सी वन, सी वन हमारे पास देख सकते हैं माइनस के आठ है, हम लिखेंगे माइनस के आठ। और सी टू हमारे पास कितना है, सी टू, सी टू हमारे पास है प्यारे बच्चों, ये हमारे पास क्या प्लस का नौ है ना, तो ये हो जाएगा हमारे पास माइनस के नौ, या सॉरी माइनस के नौ यहाँ पे है, तो सी टू है माइनस के नौ, माइनस माइनस कैंसिल, तो ये हो जाएगा आठ बटा में नौ। कटने वाला है क्या? हमारे ख्याल से ये नहीं कटने वाला है, है ना, तो ये नहीं कटेगा। तो अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे देख सकते हैं कि ये क्या है, दो मान बराबर है, कि ये कि ये मान बराबर है, तो हम लिख सकते हैं ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा में बी टू और बराबर नहीं है सी वन बटा में सी टू। और इस प्रकार का जब भी आता है तो असंगत होते हैं और इसका ग्राफ प्रतिच्छेदी होता है। तो हम लिखेंगे अतः, अतः यह समीकरण, यह समीकरण कैसा है बाबू, यह समीकरण असंगत है, असंगत है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, अगला प्रश्न ले लेते हैं, अगला ले लेते हैं प्यारे बच्चों यहाँ पे तीसरा, तीसरा में हमें बताना है संगत है या असंगत। चलिए हल करते हैं प्यारे बच्चों, कोई दिक्कत नहीं, इसको आप चाहो तो ठीक कर सकते हो। तीन बट्टा दो है ना, तो कोई दिक्कत नहीं, तीन बट्टा दो कर लेते हैं, ए वन बट्टा ए टू, बी वन बट्टा बी टू, इस पर तुलना करना है ना, या फिर इसका एलसीएम भी ले सकते हो, एलसीएम लेकर के ही देख लेते हैं क्या दिक्कत है। इन दोनों का एलसीएम ले लो, दो तीन का एलसीएम कितना होता है प्यारे बच्चों, छः होता है ना, तो छः होता है तो हम रख दिए छः, दो तिहाई छः, तीन, तीन तिहाई नौ, नौ हो गया, नौ एक्स होगा प्लस में तीन दूना छः, दो आ गया, दो पंचे दस हो जाएगा, ये दस वाई हो जाएगा, बराबर में सात। हम इसको क्या कर सकते हैं, तो नौ एक्स और प्लस में दस वाई और बराबर क्या कर सकते हैं, छः सत्ते बयालीस, छः सत्ते बयालीस है ना। अब यहाँ पे लिख लो कि नौ एक्स प्लस के दस वाई अभी हो जाएगा माइनस के बयालीस, इसको मान लेते हैं समीकरण में एक, ठीक है, समीकरण एक मान लिया। ओके, अब ये हमारे पास समीकरण दो हो जाएगा, ये हमारे पास क्या है, तो नौ एक्स है माइनस के दस वाई है और प्लस का चौदह पक्षांतर करेंगे तो माइनस का चौदह हो जाएगा, है ना। अच्छा बराबर में ये जीरो नहीं रखे, जीरो रख देना है, ठीक है, और बराबर में ये जीरो, तो ये हो जाएगा हमारे पास क्या समीकरण प्यारे बच्चों, समीकरण हो जाएगा दो, तो हमने लिख दिया समीकरण दो। क्लियर, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। ओके, अब हम क्या करेंगे, तुलना करेंगे ए वन बटा ए टू और बी वन बटा बी टू पे, कोई दिक्कत नहीं, तुलना कर देते बाबू। क्या करेंगे, ए वन बटा ए टू, तो हम लिखते हैं ए वन बटा में ए टू, ए वन की वैल्यू क्या है, तो ए वन की वैल्यू यहाँ पे नौ है, हम लिखेंगे नौ, और ए टू की वैल्यू क्या है, तो ए टू की वैल्यू भी नौ है, नौ से नौ काटेंगे तो एक आएगा, हमने एक कर दिया। अब हम क्या करेंगे, ए वन बटा ए टू हो गया, बी वन बटा में बी टू कर देते हैं, तो बी वन हमारे पास कितना है, तो बी वन आप देख सकते हैं बी वन दस है ना, तो हम लिखेंगे दस और बटे में बी टू कितना है, बी टू है माइनस के दस, बी वन दस है और बी टू क्या है माइनस के दस है ना, तो हम लिखेंगे माइनस के दस, काटेंगे तो आएगा माइनस के एक आ जाएगा, ठीक है। अब बी वन बटा बी टू हो गया, सी वन बटा में सी टू का तुलना कर देते हैं, तो सी वन हमारे पास कितना है, सी वन हमारे पास माइनस के बयालीस है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस के बयालीस, ओके, और सी टू कितना है माइनस के चौदह है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे माइनस के चौदह। आप चाहो तो इसको काट सकते हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, ठीक है। तो हम यहाँ पे काट सकते हैं इक्कीस दूना बयालीस और यहाँ सात दूना चौदह, माइनस से माइनस कैंसिल कट जाएगा। अब इसको काट सकते हो सात तिया इक्कीस, है ना। तो हम क्या करते हैं, सात तिया इक्कीस काट सकते हैं। लो चौदह तिया बयालीस उसे भी काट सकते थे, है ना। तो ये तीन आ गया, क्या आ गया प्यारे बच्चों, तीन आ गया हमारे पास। तो यहाँ एक माइनस एक, यहाँ तीन, तो कह सकते हैं प्यारे बच्चों कि ये ए वन बटा ए टू और बी वन बटा ए टू दोनों बराबर नहीं है यहाँ पे, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि, अ, यहाँ पे ए वन अतः, अतः ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा में बी टू, बी टू, इसलिए ये क्या होगा बाबू, संगत हो जाएगा। क्या हो जाएगा, संगत हो जाएगा। तो हम लिखेंगे अतः, अतः ये, या फिर लिख सकते हैं इसलिए, इसलिए यह समीकरण जो है बाबू, समीकरण क्या है, संगत है। क्या हो जाएगा, संगत है, संगत है, या फिर ऐसे कह सकते हो कि अविरोधी है, और असंगत को विरोधी बोलते हैं, ठीक है। तो हमने ये क्लियर कर लिया। आगे वाले पे चलते हैं। यहाँ पे हम क्या प्रश्न सॉल्व किए थे, तीसरा, चौथा सॉल्व कर लेते हैं। चौथा को सॉल्व करते हैं, क्या दिक्कत है। चौथा हमारे पास ये, इसको व्यवस्थित कर लेते हैं। पाँच एक्स माइनस के थ्री वाई और प्लस के ग्यारह माइनस के ग्यारह हो जाएगा बराबर में जीरो। इसको मान लेते हैं समीकरण एक। तो हमने मान लिया समीकरण एक। उसी तरीके से यहाँ पे माइनस के दस एक्स है और प्लस के छः वाई है, ठीक है। ये माइनस है तो ये हो जाएगा प्लस के बाईस, ठीक है, बराबर में जीरो। ये हो जाएगा समीकरण में दो, तो ये हो जाएगा समीकरण दो। हमने समीकरण दो लिख दिया है ना, समीकरण एक एंड समीकरण दो हो गया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, तुलना करते हैं ए वन बटा ए टू पे। ये ए वन बी वन ये C one, A two B two C two, आपने समझ लिया। अब ए वन हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, ए वन बटा में ए टू, तो ए वन हमारे पास क्या है, देखो पानी भी नहीं लेगा सर जी, पानी दीजिए थोड़ा, है ना। तो ये ए वन हमारे पास कितना हो जाएगा, ए वन हमारे पास हो जाएगा पाँच, और ए टू हमारे पास कितना हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो ए वन ये पाँच हो जाएगा, ए टू हमारे पास हो जाएगा माइनस के दस, है ना। तो यहाँ पे हम माइनस के दस रखते हैं और काटेंगे पाँच दूनी दस, तो हमारे पास आ जाएगा माइनस के एक बटा दो, ठीक है, हमने कर दिया। अब बी वन बटा में हम बी टू कर देते हैं, तो बी वन हमारे पास कितना है, तो प्यारे बच्चों बी वन हमारे पास क्या है, माइनस के तीन है, बी वन हमारे पास क्या है, माइनस के तीन है, और बी टू हमारे पास क्या है, तो बी टू हमारे पास क्या है, हमारे पास प्यारे बच्चों छः है, तो हम छः लिख देंगे, काट देंगे तीन दूनी छः, तीन दूनी छः काटेंगे तो ये अभी आएगा माइनस के एक बटा दो आ जाएगा। अब ए वन बटा बी वन बटा बी टू हो गया, सी वन बटा में सी टू का तुलना करेंगे, है ना। तो सी वन बटा सी टू, तो सी वन हमारे पास कितना है प्यारे बच्चों, सी वन है माइनस के ग्यारह, तो हम लिखेंगे माइनस के ग्यारह, और सी टू हमारे पास कितना है, तो सी टू है प्लस के बाईस, तो हम लिखेंगे प्लस के बाईस, काटेंगे ग्यारह दूना बाईस, तो हम कह सकते हैं माइनस के एक बट्टा दो आएगा। तीनों क्या हो गया प्यारे बच्चों, बराबर आ गया, तीनों क्या हो गया, बराबर आ गया, है ना। अब थोड़ा पानी पी लेते हैं। पढ़ाते पढ़ाते क्या होता है कि गला सूखने लगता है।
अगर अच्छा लग रहा है ना तो कमेंट वमेंट जरूर करना। आइए, ये तीनों बराबर हो गया। अब तीनों बराबर हो गया तो हम कह सकते हैं कि बाबू कि ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा में बी टू और बराबर सी वन बटा में सी टू। अब जब तीनों बराबर होता है तो प्यारे बच्चों क्या होता है इसका, ये संगत हो जाता है। क्या होता है प्यारे बच्चों, संगत हो जाता है, ठीक है। तो हम लिखेंगे कि इसलिए यह समीकरण, समीकरण क्या हो जाएगा बाबू, संगत हो जाएगा, संगत है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। यहाँ पे लिख देना कि अतः, ऐसे भी लिख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, अतः यह सम, यह समीकरण जो है ना संगत है प्यारे बच्चों। तो हमने क्या किया, चौथा सॉल्व कर लिया। अब कौन सा सॉल्व करेंगे प्यारे बच्चों, पांचवा सॉल्व कर लेते हैं। पांचवा क्या कहता है, इसको हल कर लेते हैं, हल, ठीक है। पांचवा में हमें क्या करना है, ये हमारे पास दिए गए हैं, कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चों। तो इसको हम क्या करेंगे, एलसीएम ले लें। हाँ चलो एलसीएम ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं। चलो कैसे लेंगे एलसीएम प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखो तीन ले लेंगे क्योंकि इसके नीचे एक छिपा रहता है, तीन एकम तीन, तो ये हो जाएगा चार एक्स और प्लस में आ, तीन, अगर इसके नीचे एक छिपा रहता है, एक से तीन में भाग देंगे तो तीन, तीन दूनी छः, छः वाई हो जाएगा बराबर में आठ। हम इसको कह सकते हैं कि चार एक्स प्लस में छः वाई और बराबर में कितना हो जाएगा, आठ तिरी चौबीस कर सकते हैं इसको, ठीक है। चौबीस कर दिए तो ये हमारे पास क्या आ जाएगा प्यारे बच्चों, ये हमारे पास आ जाएगा चार एक्स प्लस के छः वाई और प्लस का चौबीस है, पक्षांतर करेंगे तो माइनस का चौबीस हो जाएगा बराबर में जीरो। ये हम इसको मान लेंगे समीकरण एक, हमने मान लिया समीकरण एक। इसमें देख लेते हैं, इसमें क्या है, दो एक्स प्लस के थ्री वाई और माइनस के हो जाएगा बारह, बराबर में हो जाएगा जीरो। ये समीकरण हमारे पास हो जाएगा समीकरण दो, ठीक है, हमने दो कर दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ए वन बटा ए टू कमा बी वन बटा बी टू पे तुलना करेंगे। यहीं पे तुलना कर लेते हैं या यहाँ पे कहीं पे तुलना कर सकते हैं, यहीं पे तुलना कर लेते हैं। ए वन बटा में ए टू, ए वन बटा में ए टू, ए वन हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, तो ए वन हमारे पास ये है चार और ए टू क्या है, तो ए टू हमारे पास है दो। काटेंगे तो कितना होगा, दो दूनी दो दूनी चार, यानी दो निकल के आएगा, ठीक है। अब क्या करते हैं बाबू, बी वन बटा में बी टू करते हैं, बी वन बटा बी टू। तो बी वन हमारे पास कितना है प्यारे बच्चों, तो बी वन हमारे पास यहाँ पे देख सकते हैं छः वाई है ना, लेकिन इसमें छः लेंगे तो छः हो गया। और बी टू हमारे पास क्या है, तो बी टू हमारे पास प्यारे बच्चों देख सकते हैं बी टू समीकरण दो में होगा तीन हो जाएगा, तो हम यहाँ पे तीन लेंगे, काटेंगे तीन दूना छः, दो आ जाएगा। उसी तरीके सी वन बटा सी टू करेंगे तो सी वन हमारे पास कितना है प्यारे बच्चों, तो सी वन बटा में सी टू करते हैं तो सी वन हमारे पास देख सकते हैं सी वन माइनस के चौबीस है, माइनस के चौबीस लिखेंगे। और सी टू कितना है, सी टू हमारे पास माइनस के बारह है, तो बारह लिख दिए है ना। माइनस से माइनस कैंसिल, बारह दूना चौबीस काटेंगे तो दो आ जाएगा। कितना आ जाएगा प्यारे बच्चों, ये चल नहीं रहा है, ये देखो मच्छर, ये देखो ये बैठ गया ना, मार मार के ना तेरा भुजिया बना दूंगा मैं, है ना, बैठ जाता है तो फिर यहाँ नहीं चलता है ना। तो ये हो जाएगा बारह दूना चौबीस, तो हम यहाँ पे लिखते हैं बराबर में बारह दूना चौबीस, तो तीनों बराबर है, दो दो आ गया। तो इसको हम कह सकते हैं कि अतः अतः ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा में बी टू और बराबर है सी वन बटा में सी टू। ये तीनों बराबर है, इसलिए हम कह सकते हैं, इसलिए यह संगत है। क्या होगा बाबू, यह समीकरण जो है ना संगत है, कोई दिक्कत नहीं है, दिक्कत संगत कह लो या फिर आश्रित कह लो इस पर के, इस प्रकार के कंडीशन को, ठीक है। तो हमने चौथा सॉल्व, पांचवा सॉल्व कर लिया, आगे बढ़ते हैं। आगे हम क्या करते हैं, अच्छा पांचवा हमने सॉल्व कर लिया था ना, ठीक है, लास्ट था वो। अब हम क्या करते हैं, इस प्रश्न को सॉल्व करते हैं, चौथा प्रश्न को। चौथा क्या कहता है जरा देख लो प्यारे बच्चों। चौथा कहता है कि निम्न रैखिक समीकरणों के युग्म में से कौन से युग्म संगत है, असंगत है। यदि संगत है तो ग्राफीय विधि से हल ज्ञात कीजिए। प्यारे बच्चों आपको देखना है इनमें, इसमें क्या क्वेश्चन है, चार गो क्वेश्चन है, इसमें आपको बताना है कि कौन संगत है कौन असंगत है। यदि संगत है तो ग्राफीय विधि से हल क्या ज्ञात करेंगे, बड़ा सिंपल है। इसमें सारे के सारे क्वेश्चन जो है ना ग्राफीय विधि से ही सॉल्व करना है। तो इसका पहला प्रश्न देख लेते हैं, हमें क्या करना है, ग्राफीय विधि से सॉल्व करना है, इस बात को ध्यान रखना। चलो यहाँ पे लिखते हैं हल, पहले संगत असंगत का तुलना कर लेते हैं। ये x प्लस की हो जाएगा y, प्लस का पाँच पक्षांतर करेंगे तो माइनस के पाँच हो जाएगा, बराबर में हो जाएगा जीरो। ये हमारे पास समीकरण हो जाएगा एक, हमने कर दिया समीकरण एक। अब क्या करते हैं इसको दो एक्स प्लस के दो वाई और माइनस का हो जाएगा दस, और ये हमारे पास हो जाएगा समीकरण कितना, तो समीकरण हो जाएगा हमारे पास दो, और बराबर में ये जीरो रख देना, तो हम यहाँ पे बराबर में जीरो रख देते हैं, ठीक है, हमने कर दिया। अब ये समीकरण एक, समीकरण दो। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चे, तुलना करेंगे ए वन बटा ए टू पे। तो ए वन एक्स है ना, तो ए वन बटा में ए टू लिखेंगे। देखो ए वन एक्स है, इसमें एक छिपा रहते वो ले लेंगे, ठीक है, एक ले लेंगे। ए टू हमारे पास कितना, दो एक्स है, यहाँ दो ले लेंगे। अब बी वन, ए वन बटा ए टू हो गया। अब लिखते हैं बी वन बटा बी टू, तो बी वन बटा में हम बी टू ले लेते हैं। बी वन हमारे पास कितना है, तो प्यारे बच्चों बी वन हमारे पास ये वाई है, इसमें वन छिपा रहा तो वन ले लेते हैं। और बी टू कितना है, बी टू दो है तो दो, एक बटा दो हो गया। अब सी वन बटा में सी टू ले लेते हैं, सी वन बटा में सी टू, चलो सी वन हमारे पास है माइनस के पाँच और सी टू हमारे पास है क्या, माइनस के दस। तो हमने यहाँ माइनस माइनस काट दिया, पाँच दूनी दस, यानी एक बटा दो आ गया। तीनों बराबर है। क्या है प्यारे बच्चों, हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ए अतः, यहाँ पे लिख देंगे अतः ए वन बटा में ए टू बराबर है बी वन बटा में बी टू और बराबर है सी वन बटा में सी टू। जब तीनों बराबर है प्यारे बच्चों तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे तीनों बराबर है तो हम कह सकते हैं ये संगत है, और जो संगत होगा प्यारे बच्चों उसे हमें क्या करना है, तो भाई ग्राफीय विधि से सॉल्व करना है। तो हम लिख देंगे कि अतः ये है, तो इसलिए, इसलिए यह समीकरण, यह जो है ना, यह समीकरण क्या है प्यारे बच्चों? संगत है, संगत है, संगत है। और आपको पता है कि तीनों जब बराबर होते हैं तो इसका हल जो होता है ना अपरिमित रूप से अनेक होते हैं। कहने का मतलब इसका जो ग्राफ होगा ना वो संपाती होगा, एक रेखा दूसरी रेखा पे चढ़ जाएगा। जब ग्राफ बनाएंगे ना तो एक रेखा पे ऊपर क्या होगा, दूसरा रेखा चढ़ जाएगा सीधा, ठीक है। तो हम क्या करते हैं, सबसे पहले प्यारे बच्चों कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेते हैं। तो यहाँ पे क्या करते हैं, कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेते हैं। यहाँ पे दो कोऑर्डिनेट बनाते हैं इस तरीके से। ये हम बना लेते हैं समीकरण एक के लिए, तो ये समीकरण एक का रहेगा, ठीक है। तो यहाँ पे इस तरीके से खींच लो भाई, ये x की वैल्यू और ये y की वैल्यू। अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, दूसरा बना लेते हैं इस तरीके से, ये x और ये y, ठीक है, और ये हमारे पास समीकरण दो हो जाएगा, ठीक है। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, देख लो यहाँ पे देख लो प्यारे बच्चों, ये सब आ गया हमारे पास, ये समीकरण है, ये समीकरण है, ठीक है। अब यहाँ पे समीकरण एक में इसमें हम पुट करेंगे x का मान, एक का मान पुट करेंगे दूसरा का मान आ जाएगा। कैसे, चलो अगर हम इसमें y का मान अगर जीरो रखते हैं तो x का मान माइनस पाँच आता है, इस बात को जानते हैं ना। अगर हम y का मान अगर जीरो रख देते हैं, मान लो y का मान जीरो रख देते हैं, तो y के जगह पे जीरो तो जीरो का कहानी खत्म। अब ये माइनस के पाँच है, पक्षांतर करें तो प्लस का पाँच होगा। जैसे हम यहाँ पे इतना दूर में सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है, देख लेना। जैसे ये x है तो x लिखेंगे और प्लस में y के जगह पे जीरो रखें तो जीरो और माइनस के पाँच बराबर में जीरो। और प्यारे बच्चों ये हो जाएगा x और जीरो माइनस पाँच है तो ये माइनस पाँच ही रहेगा, बराबर में जीरो। तो हम कह सकते हैं कि x बराबर ये माइनस इधर आ जाएगा तो प्लस का पाँच हो जाएगा, तो हम यहाँ पे प्लस का पाँच रख दिए, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। अब हम एक बार और मान रख लेते हैं, अगर x का मान जीरो रख लेंगे तो y का मान क्या होगा। प्यारे बच्चों x का मान अगर हम जीरो रख लेंगे तो y का मान क्या होगा, तो देख लेते हैं x का मान वही पाँच ही आएगा। X का मान अगर हम देखो यहाँ पे x का मान अगर जीरो रख लेते हैं तो क्या होगा प्यारे बच्चों, प्लस के y तो y और माइनस के पाँच तो पाँच बराबर में जीरो, तो ये हो जाएगा y माइनस के पाँच बराबर में जीरो। तो हम कह सकते हैं कि y की वैल्यू माइनस इधर आ जाए तो प्लस का पाँच, तो हम प्लस का पाँच यहाँ पे लिख सकते हैं, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। अब हम क्या करते हैं, आ, इसको राउंड में लगा देते हैं इस साइड, ये अपना अलग अलग किए हैं, है ना, ओके, ठीक है प्यारे बच्चों, इसको अलग रख देते हैं। तो ये मैंने कर दिया। अब समीकरण दो के लिए कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेते हैं। तो समीकरण दो के लिए दो कोऑर्डिनेट, ये हमारे पास समीकरण दो है, इस साइड हम निकाल लेंगे समीकरण दो में। कैसे निकालेंगे प्यारे बच्चों, इसमें आपको मान रखना है और इधर इस छोटी सी जगह में हमें क्या करना है, सॉल्व करना है इस साइड। कोई दिक्कत है हम सॉल्व कर लेंगे। कैसे करेंगे देख लो प्यारे बच्चों, हम क्या करेंगे, एक का मान रखेंगे दूसरा आ जाएगा, और y का मान जीरो रखेंगे तो क्या होगा, चलो देख लेते हैं। ये हमारे पास दो एक्स है तो दो एक्स, ठीक है, और प्लस तो प्लस, हम y का मान जीरो रख रहे हैं सबसे पहले, तो y का मान जीरो पुट कर दो। अब देखते हैं दो गुने y, मतलब y के जगह पे जीरो है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं दो गुने y के जगह पे जीरो और बराबर यानी माइनस के दस है, बराबर से उधर ले जाएंगे तो प्लस का दस डायरेक्ट कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि दो एक्स, तो हमने दो एक्स लिखा और ये हमारे पास क्या होगा, दो में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, उसका कहानी खत्म, तो दो एक्स बराबर दस आ जाएगा। दो पंचे दस इसको काट सकते हैं, तो अरे अच्छा अच्छा मच्छर देखो केनहू बैठ गया होगा, हट भाई, अच्छा उधर भाग गया। तो x, अरे रे दो एक्स है ना, दो एक्स बराबर ये, तो हम इसको काट दें दो पंचे दस, ये कट गया, तो x की वैल्यू हमारे पास पाँच आ गई, करेक्ट ना। तो x की वैल्यू पाँच हम रख देते हैं, x की वैल्यू यहाँ पे पाँच। अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, एक और मान ले लेते हैं। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब y के जगह पे जीरो रखेंगे। क्या रखेंगे, y के जगह पे जीरो रख लेते हैं, y के जगह पे जीरो नहीं, अब x के जगह पे जीरो रख लेते हैं। चलो x का मान अगर हम जीरो रख लेंगे तो इसमें सॉल्व करेंगे तो इसका मान क्या होगा, x के जगह पे जीरो, जीरो और दो में गुना करेंगे तो जीरो ही होगा, तो इसका कहानी है खत्म। तो दो वाई बराबर दो वाई माइनस दस बराबर जीरो होगा, तो दो वाई माइनस का दस से बराबर से उधर लेंगे तो प्लस का दस, यानी कहने का मतलब दो वाई और माइनस के दस से बराबर से उधर ले जाएंगे तो प्लस का दस हो जाएगा। इसका तो कहानी है खत्म, क्योंकि एक्स के जगह पर जीरो रखें तो जीरो से दो में गुना जीरो जीरो होगा, कहानी खत्म है ना। तो इसको काट सकते हैं दो पंचे दस, वाई की वैल्यू आ जाएगी पाँच, है ना। तो यहाँ पे हम रख सकते हैं वाई की वैल्यू पाँच। तो ये हमारे पास समीकरण एक और ये समीकरण दो। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको ग्राफ पे सॉल्व करेंगे इस प्रश्न को, क्योंकि ये संगत था इसलिए। तो चलिए हम इसको ग्राफ पे सॉल्व करते हैं।
आइए प्यारे बच्चों, अब हम क्या करते हैं, चौथा का पहला सॉल्व करते हैं ग्राफीय विधि से। ये समीकरण एक का कोऑर्डिनेट, ये समीकरण दो का कोऑर्डिनेट। हम देख रहे हैं यहाँ पे जीरो से लेकर के पाँच तक संख्या है, कोई दिक्कत नहीं। हम यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, एक ग्राफ बनाते हैं, तो इसमें एक कोऑर्डिनेट हम खींच लेंगे इस तरीके से, हमने खींच लिया। उसके बाद हम क्या करेंगे, कुछ इस तरीके से एक और बना लेते हैं, यहाँ पे कोऑर्डिनेट खींच लेते हैं। तो लो भैया, हम यहाँ से खींच लेते हैं। तो आप लोग सही से प्रॉपर जो है ना वो लाइन खींचना, ठीक है। अब यहाँ पे क्या करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लो, इधर क्या होता है एक्स वाला और इधर माइनस एक्स वाला, यानी एक्स डैश होते हैं। ऊपर क्या होता है वाई प्लस वाला होता है और नीचे क्या होता है वाई माइनस वाला होता है, ठीक है, यानी वाई डैश कह सकते हो। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मूल बिंदु पर जीरो कॉमा जीरो होता है, यानी एक रेखा दूसरी रेखा जहाँ पे काटते हैं वो मूल बिंदु है, ठीक है। तो इस पर जीरो कॉमा जीरो होता है। यहाँ पे लिख देते हैं ये प्लस का एक हो जाएगा, ये प्लस का दो, ये हो जाएगा प्लस का तीन, ये हो जाएगा प्लस का चार, ये हो जाएगा प्लस का पाँच और ये हो जाएगा प्लस का छः, है ना। अब हम क्या करेंगे, ये हो जाएगा प्लस का सात, ठीक है। अब ये हो गया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ये हमारे पास मूल बिंदु पे जीरो कॉमा जीरो होता ही है, इधर क्या हो जाएगा माइनस का एक हो जाएगा, माइनस का दो हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा और माइनस का चार हो जाएगा, then minus का पाँच हो जाएगा। इधर क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, तो माइनस का एक हो जाएगा और माइनस का दो हो जाएगा, माइनस का तीन हो जाएगा और माइनस का यहाँ पे चार हो जाएगा। कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। और यहाँ पे क्या होगा, माइनस का पाँच हो जाएगा, रहने दो। तो हमने कर दिया। अब हम यहाँ पे मान पुट कर सकते हैं, यहाँ पे माइनस का एक, माइनस का दो, अरे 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 ये मैंने क्या कर दिया, इधर माइनस इधर सब प्लस होगा, देखो ये सब प्लस का होगा, ठीक है, इधर होगा माइनस का, माइनस का दो, माइनस का तीन, ओके, और माइनस का चार, और इधर हो जाएगा माइनस का पाँच, हमने कर दिया। चलो मान पुट करते हैं, समीकरण एक से देखते हैं, x का मान पाँच है तो x का मान पाँच और y का मान जीरो है तो जीरो तो यहीं पर रहेगा, यानी इस बिंदु पे आएगा। इस बिंदु पे हम लिख सकते हैं कि जीरो कॉमा पाँच है ना, नहीं पाँच कॉमा जीरो लिखेंगे, क्या लिखेंगे, पाँच कॉमा जीरो इस बिंदु पे हमने कर दिया। अब x का मान जीरो तो y का मान पाँच, x का मान जीरो यहीं पे, y का मान पाँच यहाँ पे आएगा, ठीक है, इस बिंदु पे। तो यहाँ पे लिख सकते हैं कि जीरो कॉमा पाँच, ठीक है, तो लिख देते हैं जीरो कॉमा पाँच इस बिंदु का। अब ये बिंदु और ये बिंदु, दोनों बिंदु को क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मिला देंगे। चलो हम मिला देते हैं। लो भैया यहाँ पे क्या करेंगे, मिला देंगे, ओके। चलो आ जाओ भाई सही से, वैसे भी हम सही से खींचते नहीं रहते हैं। लो भाई हमने मिला दिया। अब मिलाने के बाद क्या करेंगे, अब फिर देखना इस समीकरण, समीकरण दो में, समीकरण दो में क्या करेंगे, x का मान पाँच है तो y का मान जीरो, मान लो कि x का मान पाँच है तो y का मान जीरो इसी बिंदु पे आएगा। चलो एक ये बिंदु आ गया। फिर x का मान जीरो तो y का मान पाँच, x का मान जीरो तो y का मान पाँच, यानी इसी बिंदु पे, इस बिंदु पे, इस बिंदु पे, तो इसी बिंदु पे एक और रेखा खींच देंगे तो वही रेखा आ जाएगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि हम देख रहे हैं कि एक रेखा पे दूसरी रेखा आ रही है, तो ऐसे समीकरण संपाती कहलाते हैं ना, और संपाती समीकरण जो होते हैं उसको क्या होता है, अपरिमित रूप से अनेक हल होते हैं, क्योंकि एक रेखा दूसरी रेखा को नहीं काट रहे, एक ही ऊपर चढ़ रहा है, तो एक ही ऊपर चढ़ रहा है, इसका मतलब एक रेखा पर अनंत बिंदु होती है, इसलिए ये इसका हल जो होगा अनंत हल होगा, ठीक है। तो लिखेंगे क्या प्यारे बच्चों कि यहाँ पे लिख देते हैं कि अतः हल जो है ना, हल अपरिमित रूप से, अपरिमित रूप से अनेक हल होंगे, अपरिमित रूप से अनेक होंगे, अनेक हल होंगे या अनगिनत हल होंगे, ठीक है, ओके, हमने लिख दिया। आइए अब क्या करते हैं प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न ले लेते हैं।
इस प्रश्न को हम देखेंगे। दूसरा प्रश्न में बताना है संगत है या असंगत। चलिए कोई दिक्कत नहीं, हम क्या करते हैं ए वन बटा ए टू कमा बी वन बटा बी टू उस पर तुलना कर लेंगे। तो यहाँ पे लिखते हैं सबसे पहले हल, तो हमने लिखा हल। अब ये करेंगे क्या, x माइनस के वाई और ये प्लस का आठ है, ये हो जाएगा माइनस के आठ बराबर में जीरो, ये हो जाएगा हमारे पास समीकरण किस समीकरण एक हो जाएगा, है ना। अब इसमें देख लेते हैं, ये है तीन एक्स माइनस के थ्री वाई और प्लस का सोलह इधर आ जाएगा माइनस के सोलह बराबर में जीरो, ये हो जाएगा समीकरण के दो, समीकरण दो, ठीक है, हमने समीकरण दो कर दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, प्यारे बच्चों अब यहाँ से हम क्या करेंगे, वही तुलना करेंगे, कोई दिक्कत नहीं, ए वन बटा ए टू कमा बी वन बटा बी टू पे, तो ए वन बटा में ए टू ए वन की वैल्यू हमारे पास है एक्स, इसमें एक छिपा रहा था एक लिख लो। और ए टू की वैल्यू क्या है हमारे पास, ए टू की वैल्यू हमारे पास तीन है तो हम तीन लिखेंगे, हो गया कॉमा। बी वन बटा बी टू पर देख लेते हैं, बी वन बटा में बी टू की तुलना कर लेते हैं। बी वन की वैल्यू हमारे पास माइनस वाई है तो इसमें एक छिपा रहता है यानी माइनस का एक हो जाएगा, तो माइनस का एक लेंगे। और बी टू की वैल्यू क्या होगा, बी टू की वैल्यू माइनस तीन है ना, इसमें एक छिपा रहता है, इसमें क्या होता है एक छिपा रहता है वो हम ले लेंगे, तो माइनस का हम तीन ले लेंगे प्यारे बच्चों, क्या लेंगे माइनस का तीन ले लेंगे, ठीक है। हमने यहाँ पे लिख लिया। अब माइनस से माइनस कैंसिल, तो हमारे पास आ जाएगा एक बट्टा में तीन कॉमा सी वन बटा में सी टू लेंगे, तो सी वन बटा सी टू का तुलना करेंगे, कोई दिक्कत नहीं। सी वन हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, तो सी वन हमारे पास देख सकते हैं, सी वन क्या है, अच्छा एक बटा तीन माइनस माइनस, इसमें कुछ गड़बड़ नहीं ना किए हैं एक बार, हाँ ठीक है। अब हमारे पास सी वन, सी वन बटा सी टू, सी वन बटा सी टू, सी वन की वैल्यू हमारे पास माइनस के आठ है, ओके, और सी टू की वैल्यू माइनस के सोलह है, ठीक है। हमने यहाँ पे कर दिया माइनस माइनस काट लो, जब काटेंगे तो कितना होगा आठ दूना सोलह, ये माइनस माइनस के अंदर आठ दूना सोलह यानी एक बटा दो आ जाएगा। तो हम कह सकते हैं प्यारे बच्चों यहाँ एक बटा तीन, यहाँ एक बटा तीन, लेकिन यहाँ एक बटा दो है, तो दो जगह बराबर एक तीसरे में बराबर नहीं है, तो हम कह सकते हैं कि अतः, अतः ए वन बटा में ए टू बराबर बी वन बटा बी टू है, क्योंकि इन दोनों का मान बराबर एक बटा तीन, यहाँ भी एक बटा तीन, लेकिन बराबर नहीं है सी वन बटा सी टू, यानी इसका मान एक बटा दो है, इसलिए सी वन बटा सी टू बराबर नहीं है। तो प्यारे बच्चों ये बराबर नहीं है, तो इस प्रकार के जब भी समीकरण का आता है डायग्राम तो हम कह सकते हैं कि ये असंगत है। क्या है प्यारे बच्चों, असंगत है। तो हम लिखेंगे इसलिए यह, इसलिए यह स-, ए हटना, मार मार के भुजिया बना दूंगा, चलने नहीं देता है बेवकूफ कहीं का। आ, इसलिए यह समीकरण प्यारे बच्चों, यह समीकरण संगत है। क्या है, संगत है, अरे सॉरी सॉरी संगत नहीं, असंगत है। क्या होगा प्यारे बच्चों, असंगत है। तो जब असंगत है तो हम इसका ग्राफ पे सॉल्व नहीं करेंगे, क्यों, क्योंकि हमें तो संगत समीकरण का ग्राफ पे सॉल्व करना है ना, इसलिए। तो दूसरा असंगत है। चलो अगला हम ले लेते हैं प्यारे बच्चों, अगला प्रश्न, इस प्रश्न को देख लेते हैं। चलिए ये हमारे पास है ए वन की वैल्यू हमारे पास क्या है प्यारे बच्चों, ए वन की वैल्यू दो एक्स है, इसका मतलब दो लिखेंगे और यहाँ पे लिख लेना हल, ओके, कोई दिक्कत नहीं दिक्कत। ए वन का वैल्यू दो, उसके बाद ए वन हो गया बी वन, ए वन हो गया बी वन की वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, इसमें वाई है, इसमें एक छिपा रहता है। सी वन की वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, सी वन की वैल्यू माइनस के छः है। अब देखो ए वन हो गया, बी वन हो गया, सी वन हो गया। हेलो हेलो हेलो, हाँ ठीक है। अब यहाँ पे देख लेते हैं सी वन है ना, सी वन, अरे रे हे पंकज, ए पंकज इसको मिटा रे भाई, ये क्या है रे, ए राजू। अब देखो ए वन ये तो हो गया, ए टू के देख लेते हो इसमें ए टू, ए टू हमारे पास क्या है बाबू चार है, और बी टू हमारे पास क्या है माइनस के दो है, देन सी टू हमारे पास क्या है तो माइनस के चार है, हमने रख दिया। अब तुलना करते हैं बाबू ए वन बटा ए टू पे, तो ए वन बटा में ए टू ए वन की वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, ए वन की वैल्यू दो है और ए टू की वैल्यू एक है, तो हम इस, ये हमारे पास दो बटा एक आ गया। अब हम देखेंगे बी वन बटा बी टू, तो बी वन बटा में बी टू की तुलना कर लेते हैं। बी वन की वैल्यू एक है और बी टू की वैल्यू क्या है, बी टू की वैल्यू माइनस के दो है। बी टू की वैल्यू माइनस के दो है प्यारे बच्चों, ये माइनस के दो है। चलो सी वन बटा में सी टू, तो सी वन की वैल्यू माइनस के छः है और सी टू की वैल्यू क्या है प्यारे बच्चों, तो सी टू की वैल्यू यहाँ पे माइनस के चार है, तो हम लिखेंगे माइनस चार, माइनस माइनस कैंसिल, दो दूना चार, दो दूना चार, तीन, दो, सॉरी, तीन दूना छः और दो दूना चार, इसको काट दिए तो हम कह सकते हैं कि तीन बटा दो आ गया, यही ना आ गया प्यारे बच्चों, तो तीन बटा दो आ गया। अब यहाँ पे देखेंगे कि कौन कौन मान बराबर है। यहाँ ए वन बटा ए टू की वैल्यू दो है, है ना, क्योंकि दो बटा में चार, अच्छा अच्छा मान ए वन बटा ए टू, तो ए टू की वैल्यू चार है, चार रखो भाई, चार रखो, शायद चला नहीं, ठीक है। तो हम यहाँ पे काटेंगे तो क्या होगा, दो दूनी चार, दो दूनी चार यानी एक बटा में दो आएगा, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं ये एक बट्टा दो आएगा, हम यहाँ पे नीचे लिख देते हैं ये एक बट्टा दो आएगा, तो ये एक बट्टा दो है, ये है माइनस का एक बट्टा दो, तो माइनस वाला ये प्लस वाला क्या बराबर होगा, नहीं होगा। तो हम कह सकते हैं कि अतः, अतः ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं है बी वन बटा में बी टू के। जब बराबर नहीं है तो इसका हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, ग्राफ पर हम इसको सॉल्व करेंगे, ठीक है। यानी कहने का मतलब ये हो गया प्यारे बच्चों संगत, ठीक है। तो हम लिखेंगे इसलिए यह समीकरण जो है ना प्यारे बच्चों, समीकरण संगत है। क्या लिखेंगे, संगत है, अतः यह समीकरण संगत है प्यारे बच्चों, हमने लिख दिया संगत है। अब हम क्या करेंगे, इसका हम कोऑर्डिनेट ज्ञात करेंगे। चलिए हम कोऑर्डिनेट ज्ञात करते हैं। इस तरीके से एक डायग्राम बना लेते हैं, ओके, है ना, ये x ये y, दूसरा बना लेते हैं इस तरीके से इधर, ठीक है, ओके, ये x और ये y। हमारे पास ये जो हो जाएगा ना प्यारे बच्चों, ये समीकरण एक के लिए रहेगा, अरे सिलेक्ट नहीं हुआ क्या, समीकरण एक के लिए, और नीचे जो है ना ये हमारे पास समीकरण दो के लिए रहेगा, ठीक है। अब इसमें हम मान पुट करेंगे, ठीक है, कैसे मान पुट करेंगे, एक का मान रखेंगे दूसरा का आ जाएगा। ये हमारे पास समीकरण है, इसमें देख लो, इसमें हम x का मान क्या रख दे, x का मान जीरो रख दे। चलो अगर हम इस समीकरण के x का मान जीरो रख देते हैं तो क्या होता है प्यारे बच्चों, तो इधर हम सॉल्व कर लेते हैं। अगर हम x का मान जीरो रखते हैं तो दो और x में गुना, यानी दो गुने में जीरो हो जाएगा, x की जगह पे जीरो, प्लस में ये y है तो y, माइनस में छः है तो माइनस में छः और बराबर में जीरो। जब सॉल्व करेंगे तो ये y बराबर क्या हो जाएगा, माइनस के छः उधर जाएगा तो प्लस के छः, y का मान छः आएगा क्योंकि दो में जीरो से गुना करें जीरो, उसका कहानी खत्म, तो y का मान छः आ जाएगा। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, एक और कोऑर्डिनेट हमें लेना है ना। अब y का मान हमने जीरो रखा था, x का मान जीरो रख ले, चलो हम क्या करते हैं, अच्छा x का मान तो जीरो रखिए तब y का मान छः आया। अगर हम इसका जीरो रखते हैं, y का मान अगर हम जीरो रखते हैं तो क्या होता है, y का मान जीरो रखेंगे तो दो एक्स प्लस में y के जगह पे जीरो रखो, है ना, माइनस के छः बराबर में जीरो, यही ना होगा। तो हम इसको सॉल्व करेंगे तो दो एक्स, अब ये देखो माइनस के छः बराबर से उधर जाएगा तो प्लस का छः, दो तिहाई छः काट सकते हैं तो x की वैल्यू आ जाएगी तीन, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों, x की वैल्यू तीन आ जाएगी। तो हम क्या करते हैं, x के जगह पे तीन रख देते हैं ना, x के जगह पे तीन रख दे, चलो तीन रख देते हैं, हमने तीन रख दिया, हमने यहाँ पे मान निकाल लिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, समीकरण दो से निकालेंगे, कोई दिक्कत नहीं प्यारे बच्चों, समीकरण दो से निकाल लेते हैं, है ना। आइए इसको मिटा देते हैं, चल भाई तू मिट जा। हाँ अब लो भाई अगला पॉइंट लेते हैं। इस समीकरण दो में, समीकरण दो में हम पुट करेंगे, समीकरण दो ये है, एक का मान रखो दूसरा का मान आएगा। चलो इसमें भी वही करते हैं, अगर y का मान जीरो रख दे, मान लो y का मान अगर हम जीरो रख देते हैं, y का मान जीरो, तो y का मान जीरो रखेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, चार एक्स माइनस के दो से और y है जीरो, तो दो से जीरो में गुना करेंगे तो जीरो हो जाएगा, माइनस के चार बराबर में जीरो। तो हम कह सकते हैं कि फोर एक्स बराबर माइनस के चार उधर जाएगा तो प्लस का चार आ जाएगा, तो इसीलिए x बराबर क्या हो जाएगा, चार बटे में चार यानी एक आ जाएगा। तो हम यहाँ पे एक रख देते हैं। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, फिर से रखेंगे, अब y का मान जीरो रखें ना, हम क्या करते हैं x का मान जीरो रख लेते हैं। अगर हम x का मान जीरो रख लेंगे तो अब क्या होगा प्यारे बच्चों, x का मान जीरो रखेंगे तो देख लो आ, फोर गुने में x के जगह पे जीरो हो जाएगा, अब माइनस के हो जाएगा दो वाई और माइनस के चार बराबर में जीरो, है ना। अब देखो यहाँ पे क्या होगा, हम डायरेक्ट कह सकते हैं कि माइनस के दो वाई बराबर में माइनस के चार उधर जाएगा तो प्लस का चार हो जाएगा, चार में जीरो से गुना करेंगे तो जीरो, इसका कहानी खत्म। तो हम यहाँ पे काट सकते दो दूनी चार काट सकते हैं इसको, तो y की वैल्यू जो आ जाएगी माइनस के दो आ जाएगी, क्या हो जाएगी माइनस के दो हो जाएगी, माइनस वाला उधर चल जाएगा, y का मान माइनस का दो आ जाएगा, ठीक है, माइनस के दो हमने रख दिया, है ना। तो ये हमने कर दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको ग्राफ पे हम सॉल्व कर लेंगे, ठीक है।
अब यहाँ पे देख सकते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पे चौथा का तीसरा प्रश्न है, इसको हमें ग्राफी विधि से हल करना है। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, एक कोऑर्डिनेट बना लेते हैं। तो क्या दिक्कत है, हम कोऑर्डिनेट बना लेते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं ये हमारे पास क्या है, कोऑर्डिनेट है। हमने कोऑर्डिनेट इसको बना लिया है। अब क्या करना है प्यारे बच्चों, आपको मान पुट करना है, ठीक है। तो हम कैसे पुट करेंगे प्यारे बच्चों, तो ये देखो हमारे पास ये हो जाएगा एक्स, ये हो जाएगा एक्स डैश जो कि माइनस वाले होंगे, ये हो जाएगा वाई, और नीचे जो हो जाएंगे ना बाबू वाई डैश हो जाएंगे, माइनस वाले हो जाएंगे। इस तरीके से हमने लिख दिया सबको, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, मान पुट करेंगे। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख लो वाई का मान छः है, तो डायरेक्ट ले जाते हैं ये एक दो तीन चार पाँच छः, छः यहाँ पे आएगा, यहाँ पे छः आ जाएगा, ठीक है। तो y का मान छः है तो x का मान जीरो है, तो x का मान जीरो यहीं पे रहेगा, जीरो से इधर चलेगा तो यहाँ पे आएगा। तो हम कह सकते हैं कि जीरो कॉमा छः है इस बिंदु पे, तो यहाँ पे इस बिंदु का नाम रख देते हैं जीरो कॉमा छः, हमने रख दिया।
अब यहाँ पे देखो x का मान तीन है तो y का मान जीरो है। अब देखो x का मान तीन है तो x का मान तीन इधर चलेंगे, ये एक हो गया, दो हो गया, ये तीन है, यानी इस बिंदु पे तीन हो जाएंगे। x का मान तीन तो y का मान जीरो, तो y का मान जीरो इसी बिंदु पे आएंगे। तो इस बिंदु को हम लिख सकते हैं कि तीन कॉमा जीरो, तीन कॉमा जीरो हम लिख सकते हैं। अब इस बिंदु को इस बिंदु को हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, तो मिला देंगे। तो आ जाओ हम क्या करते हैं, मिला देते हैं, इसमें क्या दिक्कत है। ओके, अब इसको मिलाते हैं। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं हमने इसको मिला दिया। अब इसमें चलते हैं समीकरण दो में। यहाँ पे कहता है x का मान एक है तो y का मान जीरो है। x का मान एक है तो x का मान एक है तो यहाँ पे एक आ जाएगा, x का मान एक यहाँ पे है, ठीक है। और यहाँ पे उसके बाद x का मान एक तो y का मान जीरो, तो जीरो यहीं पे, यानी एक यहीं पे आ जाएगा, जीरो कॉमा यानी एक कॉमा जीरो इस बिंदु पे, इस बिंदु पे हम लिख सकते हैं एक कॉमा जीरो, तो लिखते हैं एक कॉमा जीरो इस बिंदु पे, ठीक है, हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब यहाँ से हम करते क्या है कि x का मान एक तो y का मान जीरो, सब कुछ ठीक है। आगे देख लेते हैं, x का मान जीरो तो y का मान माइनस के दो है, x का मान जीरो तो y का मान माइनस के दो है, तो x का मान जीरो यहीं पे हो जाएगा, y का मान माइनस दो, तो y वाला माइनस दो इधर आ जाएगा, माइनस के एक माइनस के दो यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। तो इस पे हम लिख सकते हैं क्या बाबू, जीरो कॉमा माइनस दो इस बिंदु पे, जीरो कॉमा क्या है माइनस के दो है। अब ये बिंदु ये बिंदु दोनों बिंदु को हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, मिला देंगे। तो प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हैं हमने यहाँ पे मिला दिया। तो ये बिंदु कहाँ पे कटा, ये देखो यहाँ पे ये क्या होगा, देखो ये पहला ये दूसरा, ये दूसरा होगा रेखा, तो यहाँ से दो चलेगा और यहाँ से क्या चलेगा तो बाबू पहला ये दूसरा, ये दूसरा चलेगा। तो कहने का मतलब ये हुआ कि यहाँ से भी दो चलेगा, यहाँ से भी दो चलेगा, यानी दो कॉमा दो पे काटा है, तो ये हमारे पास दो कॉमा दो आंसर आ जाएगा। कहने का मतलब लिख सकते हैं कि अतः, अतः हल बराबर क्या लिखेंगे, हल बराबर क्या हो जाएगा, x का मान दो तो y का मान क्या हो जाएगा बाबू दो। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये मैंने निकाल दिया, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत बाबू, यही हमारे पास आंसर आ गया।
प्यारे बच्चों अब हम क्या करते हैं, इसको सॉल्व करते हैं, चौथे प्रश्न को सॉल्व करते हैं। चौथा प्रश्न क्या कहता है जरा देख लीजिए। चलिए इसको हम तुलना करते हैं। ये हमारे पास दिए गए हैं समीकरण, आ, तो यहाँ पे लिखेंगे हल। अरे भाई मिट्टो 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 है ना। तो ए वन हमारे पास कितना है, ए वन हमारे पास प्यारे बच्चों यहाँ पे देख सकते हो कि आ, दो है, कॉमा बी वन कितना है, बी वन हमारे पास माइनस के दो है, कॉमा सी वन कितना है प्यारे बच्चों, सी वन हमारे पास है माइनस के दो, ठीक है, ये भी माइनस ये भी माइनस, माइनस के दो है, ठीक है, हमने कर दिया। अब क्या करेंगे उसमें देख लेते हैं इसमें कि ए टू का क्या है हमारे पास, देख लो ए वन है ना, ए वन हमारे पास चार है कॉमा बी वन हमारे पास माइनस के चार है कॉमा सी वन हमारे पास माइनस के पाँच है, ठीक है। हमने अरे ये ए वन बी वन समीकरण दो के लिए ये टू होगा, ये टू, ये टू और ये रहा टू, ठीक है, हमने कर दिया टू टू। अब क्या करेंगे, तुलना करेंगे। चलो तुलना कर लेते ए वन बटा ए टू कॉमा बी वन बटा बी टू पे। तो ए वन बटा में ए टू, किधर मच्छर बैठ गया, ए वन, अरे ए वन बटा ए टू। चलो अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, बराबर ए वन हमारे पास कितना है, दो है, और बट्टे में ए टू हमारे पास कितना है, तो ए टू हम देख लेते ए टू चार है, काटेंगे तो कितना होगा प्यारे बच्चों, दो दूनी चार यानी एक बटा में दो आएगा। वही हम बात करते हैं बी वन बटा में बी टू, तो बी वन हमारे पास कितना है प्यारे बच्चों, तो बी वन हमारे पास माइनस के दो है और बी टू हमारे पास कितना है, बी टू माइनस के चार है। काट दो, माइनस माइनस कैंसिल कट जाएगा तो दो दूनी चार यानी एक बटा दो ही आएगा। Then सी वन बटा में सी टू, सी वन हमारे पास कितना है, सी वन हमारे पास माइनस के दो है और सी टू कितना है प्यारे बच्चों, तो सी टू हमारे पास माइनस के पाँच है, तो यहाँ पे लिख सकते हैं माइनस के पाँच। तो इसको काटेंगे तो हमारे पास माइनस माइनस काटेगा तो दो बटा पाँच आएगा। तो ये दोनों तो बराबर है लेकिन तीसरा बराबर नहीं है, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि ए वन यहाँ पे लिख देंगे अतः, इसको मिटाते हैं, अरे सिट। तो प्यारे बच्चों ये जो हो गया ना, ये अंडों का ऑप्शन नहीं है, मैंने क्लियर ऑल कर दिया जिसकी वजह से पूरा मिट गया है। तो आपने तो देखा था, क्या था प्यारे बच्चों, मैंने जब निकाला तो असंगत था। क्या था प्यारे बच्चों, ये सब असंगत था। ऐसा था ना कि ए वन बटा में ए टू बराबर था बी वन बटा में बी टू के, और बराबर नहीं था ना सी वन बटा सी टू के, यही ना लिखने वाले थे। तो इस प्रकार की जो आता है ना बाबू, क्या होता है, असंगत होता है। असंगत, जब असंगत हो गया तो इसको ग्राफी विधि से सॉल्व नहीं करेंगे। आप तुलना कर लो, आपने देखा है, है ना, क्लियर ऑल कर दिया, इसकी वजह से मिट गया है ना, तो आपने इसको समझ लिया। आगे बढ़ते हैं, पांचवा प्रश्न को हम सॉल्व कर लेते हैं। यहाँ पे क्या कहता है प्यारे बच्चों, पांचवा प्रश्न देख लो। एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है का अर्ध परिमाप 36 मीटर है, तो बाग की विमाएं ज्ञात करना है। एक आयताकार बाग है हमारे पास, क्या है, एक आयताकार बाग है, हमने आयताकार बाग बना लिया, ठीक है। तो यहाँ पे कहते हैं एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई है, लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो हम यहाँ पे लिखेंगे हल, ओके हल, और मान लेंगे कि माना, माना चौड़ाई बराबर, क्या लिखेंगे बाबू, चौड़ाई, क्या लिखेंगे, चौड़ाई बराबर। तो यहाँ पे लिखते हैं चौड़ाई बराबर एक्स मान लेते हैं। तो यहाँ पे कहता है एक आयताकार बाग जिसकी लंबाई, तो पहले चौड़ाई हमारे पास ये है, तो चौड़ाई हम यहाँ पे एक्स लिख लेते हैं, हमने लिख दिया, तो यहाँ पे लिख दिया। अब क्या करेंगे, जिसकी चौड़ाई जो है, सॉरी लंबाई चौड़ाई से चार मीटर अधिक है, तो बाबू चौड़ाई से ये जो लंबाई है वो चार मीटर अधिक है, तो हम कह सकते हैं कि इसलिए, इसलिए बाबू लंबाई क्या हो जाएगा, लंबाई है ना, लंबाई जो हो जाएगा प्यारे बच्चों हमारे पास इससे चार मीटर अधिक यानी x प्लस के फोर हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, x प्लस के फोर। तो हम यहाँ पे कर सकते हैं x प्लस के फोर कर देते हैं, ठीक है, ये मैंने कर दिया। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब इसका अर्ध परिमाप छत्तीस मीटर दिया गया है, कोई दिक्कत नहीं है। तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि आयत की परिमिति क्या होता है प्यारे बच्चों, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, है ना, होता है कि नहीं। तो यहाँ पे आयत का अर्ध परिमाप लिखेंगे, तो यहाँ पे हम लिखते हैं आयत, आयत का अर्ध परिमाप, तो लिखते हैं अर्ध परिमाप या परिमिति कह सकते हो, परिमाप, ठीक है। तो क्या होगा प्यारे बच्चे, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई, टू इंटू लंबाई प्लस में चौड़ाई, ठीक है, टू इंटू लंबाई प्लस चौड़ाई बट्टे में दो, अर्ध है तो आधा कर देते हैं, इसको इसको काटेंगे तो हमारे पास क्या हो जाएगा, लंबाई प्लस चौड़ाई। तो एक्चुअली में आयत का अर्ध परिमाप पहले से दे रखा है छत्तीस मीटर, तो हम यहाँ लिखेंगे छत्तीस और बराबर में दो से दो कैंसिल, तो लंबाई प्लस चौड़ाई आ गया। तो लंबाई यहाँ पे लिखते हैं लंबाई और प्लस में चौड़ाई, है ना, हमने लिख दिया। अब क्या करेंगे प्यारे बच्चों, अब यहाँ से करेंगे क्या, यहाँ देख लो ये छत्तीस तो छत्तीस बराबर लंबाई कितना है, लंबाई है x प्लस चार, तो हम लिखेंगे x प्लस में चार और प्लस में चौड़ाई कितना है, यहाँ x है तो x लिखेंगे। अब यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, छत्तीस तो छत्तीस बराबर सबको जोड़ लो, x x जोड़ेंगे तो दो एक्स और प्लस में ये हो जाएगा चार, है ना। अब क्या करते हैं, यहाँ पे देख लो ये प्लस का दो एक्स है तो इधर आएगा तो माइनस का दो एक्स हो जाएगा बराबर, ये चार है इधर तो चार, प्लस का छत्तीस पक्षांतर करेंगे तो माइनस का छत्तीस हो जाएगा। कितनी मच्छर बैठ गया रे, माइनस के छत्तीस। तो हम यहाँ पे क्या कर सकते हैं प्यारे बच्चों कि माइनस के दो एक्स बराबर में चार में से छत्तीस घटाएंगे तो माइनस का कितना हो जाएगा बाबू, बत्तीस हो जाएगा ना। अब यहाँ से हम क्या करेंगे, काट देंगे, चलो काट देते हैं, ये माइनस से माइनस कैंसिल, तो हम यहाँ पे कह सकते हैं कि x बराबर दो से इसको काट दो, सोलह दूना बत्तीस कट गया, है ना। तो x की वैल्यू हमारे पास कितना दिख रहा है ना, हाँ x की वैल्यू हमारे पास आ जाएगा प्यारे बच्चों सोलह, तो x की वैल्यू आ जाएगा सोलह। तो हम कह सकते हैं x मैंने क्या माना था, चौड़ाई, तो हम यहाँ पे लिखेंगे कि अतः, अतः चौड़ाई बराबर, चौड़ाई है ना, चौड़ाई बराबर क्या है, x माने थे तो x की वैल्यू हमारे पास सोलह आ जाएगी। अब लंबाई बराबर लिखते हैं, लंबाई, लंबाई बराबर, तो लंबाई हमारे पास x प्लस चार माने थे ना, तो x के जगह पे रखेंगे सोलह और प्लस में चार रखेंगे तो बराबर हो जाएगा बीस, ठीक है। और ये दोनों हमारे पास क्या हो जाएंगे, आंसर हो जाएंगे, ये आंसर हो जाएगा और ये भी आंसर हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत प्यारे बच्चों। तो इस प्रश्न को आपने क्या किया, बेहतरीन तरीके से सॉल्व कर लिया। पांचवा हो गया प्यारे बच्चों। अब क्या करते हैं, छठा प्रश्न सॉल्व करते हैं। छठा प्रश्न यहाँ पे क्या कहता है जरा देख लो। तो छठा प्रश्न यहाँ पे हम लिखते हैं सबसे पहले हल। यहाँ पे कुछ नहीं करना, बड़ा सिंपल है।
देखते हैं आगे भी इसका एक एक करके है क्या, नहीं नहीं। चलो छठा प्रश्न का हम पहला सॉल्व करेंगे। कहता है कि एक रैखिक समीकरण इतना इतना बड़ा जीरो दी गई है, दो चरों में एक ऐसी और रैखिक समीकरण लिखिए ताकि प्राप्त युग्म का ज्यामितीय निरूपण जैसा कि प्रतिच्छेदी करती रेखा हो। पहला में प्रतिच्छेदी करती रेखा, दूसरा में समांतर रेखाएं हो और तीसरा में संपाती रेखाएं। ये तो बड़ा सिंपल है, अपने मन से लेना है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ पे लिखते हैं हल। पहले हम लिखेंगे क्या, पहला जो समीकरण जो हमको दिया गया है दो एक्स और प्लस में थ्री वाई और माइनस के आठ बराबर में जीरो। हमें पहला जो सॉल्व करना है वो क्या है, प्रतिच्छेदी करती रेखा होना चाहिए। प्रतिच्छेदी या प्रतिच्छेद करती रेखाएं, करती रेखाएं होना चाहिए, रेखाएं हो, ठीक है। तो प्रतिच्छेद करती रेखाएं होने के लिए कंडीशन इसका क्या है बाबू, प्रतिच्छेद करती रेखाएं का कंडीशन है कि ए वन बटा में ए टू बराबर नहीं बी वन बटा में बी टू, यही ना होता है प्यारे बच्चों। तो इस प्रकार को हमें ढालना है। तो इस समीकरण में ऐसा एक और समीकरण का निर्माण कर देना है कि इस काम को क्या है, इस इस चीज को संतुष्ट कर सके। तो ये समीकरण एक मान ली, अब दूसरा समीकरण लिखते हैं। तो हम लिख लेते हैं कि निर्माण, दूसरा समीकरण का निर्माण कर लेते हैं, क्या होना चाहिए, हम मान लेते हैं यहाँ पे, चलो चार एक्स मान लेते हैं, प्लस में क्या मान ले, प्लस में हम इसको मान लेते हैं जो दोनों को बराबर नहीं है, दो दूना चार, तो इसको हम मान लेते हैं, चलो तीन वाई मान लेते हैं और प्लस के छः मान लेते हैं बराबर में जीरो। अब इन दोनों को तुलना करोगे ना तो इस प्रकार के आएंगे, तुलना कर लो, ए वन बटा ए टू यानी दो बट्टा चार आएगा, ए वन बटा ए टू कहने का मतलब दो बट्टा में चार आएगा, बराबर बी वन बटा बी टू मतलब तीन बट्टा तीन आएगा। तो देखो कोनो एंगल सी बराबर आ रहा है, दो बटा चार तीन बटा तीन नहीं ना बराबर आ रहा है, तो बराबर नहीं आ रहा तो इस कंडीशन को संतुष्ट करेगा। तो ये समीकरण हमने ले लिया। अपना मन से कोई भी समीकरण आप इसमें दे सकते हैं, इसमें कोई दिक्कत नहीं है प्यारे बच्चों। चलिए इसी का दूसरा सॉल्व करते हैं, है ना। तो दूसरा हम सॉल्व कर लेते हैं प्यारे बच्चों। दूसरा कंडीशन क्या कहता है, पहले तो समीकरण हमको ये दिया गया है तो हम समीकरण लिख लेते हैं प्यारे बच्चों। आ, इसको मिटाते हैं यहाँ से, चल भाई तू यहाँ से मिट जा, है ना। तो यहाँ पे ले लेते हैं क्या, पेन। तो यहाँ पे लिखेंगे प्यारे बच्चों हल, ओके हमने लिखा हल। दूसरा समीकरण लिखो दो एक्स प्लस के थ्री वाई और माइनस के आठ बराबर में जीरो, इसका समीकरण लिख लीजिए, समीकरण एक। अब दूसरा कंडीशन के लिए हमें समीकरण लिखना है। दूसरा क्या कहता है कंडीशन, दूसरा कंडीशन कहता है समांतर रेखाएं हो। क्या हो प्यारे बच्चों, समांतर, समांतर रेखाएं के लिए, रेखाएं, रेखाएं। तो समांतर रेखाएं के लिए कंडीशन क्या है प्यारे बच्चों, समांतर रेखाएं हो, इसका कंडीशन क्या है प्यारे बच्चों आपको पता है। तो समांतर रेखाएं के लिए जो कंडीशन है ना वो ए वन बटा में ए टू होना चाहिए बराबर बी वन बटा में बी टू होना चाहिए, लेकिन बराबर नहीं होना चाहिए सी वन बटा में सी टू। इस प्रकार के समीकरण का जो होता है ना ग्राफ वो समांतर होते हैं ना, तो इस प्रकार में आना चाहिए, ऐसा हमें इसमें समीकरण लेना है। तो हम ले लेते हैं, समीकरण का निर्माण कर लेते कौन सा समीकरण ले ले प्यारे बच्चों, तो इसमें ले लेते जो तीनों बराबर हो, इसका दुगुना करके ले लेते, बहुत सा सिंपल सा ट्रिक है। दो दूनी चार, तो ये हम ले लेते हैं चार एक्स ले लेते हैं, प्लस में तीन दूना छः, ये छः वाई ले लेते हैं। अब इसका बराबर नहीं करना है तो माइनस के नौ ले लेते हैं, कुछ भी ले लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है दिक्कत। ये हम कर देंगे बराबर में जीरो, ये हो जाएगा समीकरण दो, ठीक है। अब देख लो इस पर तुलना करके ये आएगा दो बटा चार तीन बटा छः, कहने का मतलब अगर दो बटा में चार है काटेंगे और ये हमारे पास तीन बटा में छः है, ये दोनों तो बराबर हो ही जाएगा। दो दूनी चार एक बटा दो बराबर तीन दूनी छः एक बटा दो, ये तो बराबर हो जाएगा, लेकिन तीसरा बराबर नहीं होगा। क्यों? क्योंकि ये माइनस आठ बटा आठ बटा माइनस के नौ है, तीसरा बराबर ही नहीं होगा काटेंगे तो, है ना। तो ये ये समीकरण लेंगे तो इस कंडीशन को संतुष्ट कर देगा, यही हमारे पास आंसर हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, तीसरा हमारे पास क्या कहता है प्यारे बच्चों, तीसरा कहता है संपाती रेखाएं हों, कोई दिक्कत नहीं, संपाती रेखाएं हो, रेखाएं है ना हो, इसके लिए हमें क्या करना है बाबू, एक समीकरण लेना है तीसरा में, है ना, कोई दिक्कत नहीं, हम ले लेते हैं। इसी में देख लो ये समीकरण हमारे पास है, संपाती रेखाएं, इसका कंडीशन क्या है कि ए वन बटा में ए टू बराबर में बी वन बटा में बी टू और बराबर नहीं आ, बराबर में सी वन बटा में सी टू, तीनों बराबर होना चाहिए। एक ट्रिक बताता हूँ, क्या करना, सबका दुगुना कर दो, ठीक है, या तीन गुना कर सकते हो, ऐसे कर सकते हैं, दो का तीन गुना दो तिहाई छः होता है, छः एक्स ले लो, प्लस में तीन तीन का तीन गुना तीन तिहाई नौ वाई ले लो, ओके, आठ का तीन गुना आठ तीन चौबीस, माइनस के चौबीस ले लो, ठीक है, और बराबर में जीरो, ये आ जाएगा। देखो तीनों में बराबर करके एक बटा तीन एक बटा तीन एक बटा तीन बराबर हो जाएगा, ठीक है, ये समीकरण दो हो जाएगा, समीकरण हमारे पास दो हो जाएगा, यही हमने ले लिया, ठीक है, और यही हमारे पास आंसर हो जाएगा, ये समीकरण एक रहेगा। तो हमने इस प्रश्न को सॉल्व कर दिया, यानी छठा को। अब हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, सातवां प्रश्न को सॉल्व कर देते हैं। तो सातवां प्रश्न जो कि इस चैप्टर का लास्ट चैप्टर है प्यारे बच्चों, है ना। अगर बाबू वीडियो पसंद आ रही है ना तो लाइक करते चलना, क्योंकि हम आपके लिए बहुत मेहनत करते हैं प्यारे बच्चों, ठीक है। तो सातवां का लास्ट प्रश्न है, चलिए यहाँ कहता है कि समीकरण इतना इतना और इतना बराबर जीरो का ग्राफ खींचिए, एक्स अक्ष और इन रेखाओं से बनने त्रिभुज के शीर्षों के निर्देशांक ज्ञात कीजिए और त्रिभुजाकार पटल को छायांकित कीजिए। बड़ा सिंपल है, आपको क्या करना है, ये जो दो समीकरण दिया गया दोनों समीकरण से हमें क्या करना है, ग्राफ ज्ञात कर लेना है। और जब हम ग्राफ ज्ञात करेंगे तो जब जैसे कि मान लो कि अगर हम ग्राफ ऐसे बनाते हैं तो कुछ ना कुछ ऐसे होगा कि एक रेखा ऐसे जाएगा और दूसरा रेखा हो सकता है ऐसे जाएगा। तो ये जो तीन बिंदु बनेंगे, तीनों बिंदु पर कुछ ना कुछ आएंगे, उन तीनों बिंदु को हमें लिखना है और साथ में इसको क्या करना है, एक छायांकित कर देना है। बड़ा सिंपल है, ये हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है। ओके, तो आइए हम क्या करते हैं प्यारे बच्चों, सॉल्व करना शुरू करते हैं। तो यहाँ पे लिखेंगे हल, मैंने लिखा हल, ओके। अब ये समीकरण है, इसको लिख देते हैं, ये x माइनस के y है, ठीक है, प्लस का एक है, पक्षांतर करेंगे तो ये हो जाएगा माइनस का एक, हम इसको मान लेते हैं समीकरण एक, ठीक है, हमने समीकरण एक मान लिया। इसको देख लेते हैं, ये हमारे पास थ्री एक्स है और प्लस के ये दो वाई है, माइनस के बारह पक्षांतर कर देंगे तो प्यारे बच्चों क्या होगा, प्लस के बारह हो जाएगा ना, तो ये हो जाएगा बराबर में प्लस के बारह, ये समीकरण दो हो जाएगा, ठीक है। अब इसमें हम क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेंगे, तो कोऑर्डिनेट हम ज्ञात कर लेते हैं, क्या दिक्कत है प्यारे बच्चों, है ना। हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, यहाँ से कोऑर्डिनेट ज्ञात कर लेंगे समीकरण एक में, ओके, है ना, यहाँ पे x और ये वहां पे y। चलो समीकरण एक से अगर प्यारे बच्चों यहाँ पे हम क्या करते हैं कि y के जगह पे जीरो रखते हैं, मान लो y के जगह पे हमने जीरो रख दिया तो इसका कहानी खत्म, तो x के जगह पे सिर्फ माइनस एक बचेगा, तो हम यहाँ पे माइनस एक लिख सकते हैं, ठीक है। अगर मान लो कि x के जगह पे जीरो रख देते हैं, x के जगह पे जीरो रख देते हैं तो इसका कहानी खत्म, यानी माइनस वाई बराबर माइनस एक आएगा, तो माइनस से माइनस कैंसिल, तो y का मान सिर्फ एक आ जाएगा। समझ रहे हैं कि ना, बहुत सिंपल है, है ना। तो ये आ गया हमारे पास, तो ये समीकरण एक का कोऑर्डिनेट आ गया। समीकरण दो का कोऑर्डिनेट देख लेते हैं, इसका हम कैसे निकालेंगे प्यारे बच्चों, तो देख लो ये हमारे पास कुछ इस तरीके का है। चलो यहाँ पे x है, ये y है, तो प्यारे बच्चों हम इसमें क्या करेंगे, एक का मान रखेंगे, दूसरा का मान आ जाएगा। अगर मान लो y के जगह पे जीरो रखते हैं तो दो से और y के जगह जीरो, दो से y में जीरो में गुना करेंगे तो दो जीरो ही होगा, तो इसका कहानी खत्म, तो तीन एक्स बराबर बारह बचेगा, तीन चौके बारह काटो तो x का मान चार आ जाएगा। बड़ा सिंपल है, ये सब सीखो, है ना, ये प्रैक्टिस का चीज़ है, ये सब बड़ा सिंपल है मन में करना। अब अगर मान लो कि x का मान ही हम जीरो रख देते हैं, x का मान अगर हम जीरो रख देते हैं तो क्या होगा, x का मान जीरो रख देंगे तो तीन से जीरो में गुणा के जीरो, इसका कहानी खत्म, तो दो वाई बराबर सिर्फ बारह बचेगा, दो छक बारह, छः आ जाएगा, तो छः हम कर सकते हैं। तो ये हमारे पास आ गया समीकरण दो का कोऑर्डिनेट, ये समीकरण एक का कोऑर्डिनेट। अब हम क्या करेंगे प्यारे बच्चों, इसको ग्राफ पे क्या करेंगे, सॉल्व करेंगे, है ना। तो आइए हम क्या करते हैं, इसको ग्राफीय विधि से सॉल्व करते हैं और बहुत मोस्ट इंपॉर्टेंट है।
प्यारे बच्चों अब हम सातवां प्रश्न सॉल्व करते हैं। सातवां को हमें ग्राफी विधि से सॉल्व करना है, कोई दिक्कत नहीं। समीकरण एक का कोऑर्डिनेट, ये हमारे पास समीकरण दो का कोऑर्डिनेट। हम क्या करेंगे, सबसे पहले चतुर्थांश बना लेंगे यानी कोऑर्डिनेट बना लेंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं यहाँ पे हमने क्या किया, कोऑर्डिनेट बना लिया है, ठीक है। मूल बिंदु यहाँ पे जीरो कॉमा जीरो होता है, मूल बिंदु पे आप सबको पता है, है कि नहीं। अब यहाँ पे क्या करेंगे प्यारे बच्चों, हम मान पुट करेंगे सभी में, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं, मान पुट करना तो बहुत आसान है। यहाँ पे देख लो ऊपर क्या होगा, ये हमारे पास y वाले होंगे, इधर y डैश होंगे यानी माइनस वाले होंगे, ठीक है। इधर क्या हो जाएंगे, प्लस x वाले होंगे, इधर x डैश वाले होंगे यानी माइनस वाले हो जाएंगे, ठीक है। हम मान पुट करते हैं। हमारे पास क्या है, x का मान माइनस का एक है, तो माइनस वाला इधर जाएगा, इधर रख लेते हैं माइनस का एक, ठीक है, इस बिंदु पे ये रहेगा माइनस का दो, ये रहेगा माइनस का तीन, आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं, जहाँ तक जाए। अब उसके बाद ऊपर क्या होगा, ये हम लिख ही देते हैं, चलो एक हो जाएगा, ये हमारे पास दो, ये हमारे पास तीन, ये हो जाएगा चार, ये हो जाएगा पाँच, देन ये हो जाएगा हमारे पास छः, हमने छः कर दिया, ठीक है। इधर क्या हो जाएगा, प्लस का एक, प्लस का दो, प्लस का तीन, प्लस का ये हो जाएगा चार, देन प्लस का पाँच, प्लस का हमारे पास छः और प्लस का ये सात और प्लस का आठ कर सकते हो, इधर कोई दिक्कत नहीं है। इधर हो जाएगा माइनस का एक, माइनस का दो, माइनस का तीन, माइनस का हमारे पास जो जाएगा चार हो जाएगा और माइनस का इधर हो जाएगा पाँच, ठीक है, ये चार है, ठीक है, हमने कर दिया। अब इसमें मान हम पुट कर देंगे, क्या दिक्कत है, x का मान माइनस एक तो y का मान जीरो, y का मान जीरो यहीं पे, x का मान माइनस एक, यानी इसी बिंदु पे आएंगे। इस बिंदु पे क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, माइनस एक कॉमा जीरो, तो यहाँ पे लिख देते हैं माइनस एक कॉमा जीरो, किस बिंदु पे, इस बिंदु पे, ठीक है। चलो अब हम x का मान जीरो है तो y का मान एक है, x का मान जीरो तो y का मान एक है, यानी ये बिंदु आया है ना, तो यहाँ पे लिख सकते हैं जीरो कॉमा एक, तो यहाँ लिख देते हैं जीरो कॉमा एक हम लिख देते हैं। तो ये बिंदु और ये बिंदु, दोनों बिंदु को हम क्या करेंगे, मिला देंगे। तो प्यारे बच्चों आप देख सकते हैं इस रेखा को इस बिंदु से इस बिंदु को हमने क्या किया, मिला दिया। अब मिलाने के बाद क्या करते हैं प्यारे बच्चों, यहाँ पे देख लो समीकरण दो में चलते हैं। ये समीकरण एक का था, समीकरण दो में देख लेते हैं प्यारे बच्चों। समीकरण दो में कहता है क्या, एक्स का मान चार तो वाई का मान जीरो। अब एक्स का मान चार है, एक्स का मान क्या है, चार है, तो वाई का मान हमारे पास जीरो है, तो जीरो यहीं पे रहेगा, एक्स का मान चार यानी इस बिंदु पे आएगा। तो इस बिंदु का हम नाम रख सकते हैं क्या, तो यहाँ पे रख सकते हैं चार कॉमा जीरो, तो हम यहाँ पे रख देते हैं चार कॉमा जीरो, चार कॉमा जीरो, किस बिंदु का, इस बिंदु का नाम है, ठीक है। आगे देखते हैं, एक्स का मान जीरो तो वाई का मान छः, एक्स का मान जीरो तो वाई का मान छः है, तो एक्स का मान जीरो यहीं रहेगा, वाई का मान छः ऊपर जाएगा, है ना, तो छः यहाँ नहीं, इस बिंदु पे आएगा। तो इस बिंदु का नाम रख सकते हैं क्या, तो इस बिंदु का नाम रख सकते हैं बाबू जीरो कॉमा छः, तो हम लिख देते हैं जीरो कॉमा छः, ठीक है। ये बिंदु आया और एक ये बिंदु आया, इन दोनों बिंदु को क्या करेंगे, आपस में मिला देंगे। तो चलो हम क्या करते हैं, मिला देते हैं, क्या दिक्कत है, हम यहाँ पे रखेंगे और इसको घसीट के मिला देंगे। तो जैसा कि आप देख सकते हैं इस तीनों बिंदु को हमने क्या किया, मिला दिया। अब मिलाने के बाद यहाँ पे देख लेते हैं प्यारे बच्चों क्या क्या हमारे पास, जैसे इस तरीके से एक त्रिभुज आया और त्रिभुज का छायांकित भी करना है और तीनों शीर्ष ज्ञात करना है। तो एक ये शीर्ष है और एक ये शीर्ष हुआ और एक ये शीर्ष हुआ, ठीक है, इस तरीके से त्रिभुज बना। तो हम तीनों शीर्ष को लिखेंगे। ये शीर्ष हमारे पास क्या प्राप्त होगा, इधर से ये तीन चलेगा, इधर से ये दो चलेगा, है ना, तो दो कॉमा ये तीन आ जाएगा। तो हम लिखेंगे यहाँ से अतः, अतः तीनों शीर्ष, क्या लिखेंगे प्यारे बच्चों, तीनों शीर्ष, ओके, शीर्ष लिख देते हैं। तीनों शीर्ष हमारे पास क्या हो जाएगा प्यारे बच्चों, लिखते हैं यहाँ पे, एक तो होगा माइनस के एक कॉमा जीरो और दूसरा हो जाएगा इधर चार वाला चार कॉमा जीरो, चार कॉमा जीरो और ये हमारे पास दो कॉमा तीन आ जाएगा। तो ये हमारे पास आ जाएगा। अब हमें क्या करना है, इसको छायांकित करना है। तो प्यारे बच्चों इसको छायांकित कैसे करेंगे, तो आराम से क्या करेंगे, इस तरीके से घींच देंगे स्केल से, या आप अपना पेन से भी कर सकते हैं। शायद ये दिख भी नहीं रहा होगा, दिख रहा है, दिख रहा है, हमको ही नहीं दिख रहा है, एकदम मोबाइल में इस तरीके से छायांकित आपको कर देना है। तो ये हमारे पास हो गया, ठीक है। आई होप कि ये सारे क्वेश्चन आप समझ गए होंगे प्यारे बच्चों।
तो आई होप कि ये क्वेश्चन समझ गए होंगे प्यारे बच्चों, और वीडियो पसंद आया तो लाइक करना, कमेंट करना एंड शेयर करना प्यारे बच्चों। और मैं आपको बता दूं कि इसका जो नोट्स है प्यारे बच्चों हमारे पेड व्हाट्सएप ग्रुप में मिल जाएगा। हमारा नंबर है पचासी इक्यासी अस्सी उनतीस उनतीस। जब आप यहाँ पे मैसेज करेंगे ना प्यारे बच्चों, मैसेज करेंगे तो हमारी टीम आपसे बात कर लेगी। आप कहेंगे कि सर हमें Pankaj sir का कोर्स लेना है, ऐसे बोलिएगा तो वो आपको रिप्लाई देंगे और जो प्रोसेस है आपको बताएंगे, ठीक है प्यारे बच्चों। तो मिलेंगे अगली वीडियो में, तब तक के लिए प्यारे बच्चों बाय, ओके, गुड नाइट।